स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल में। आज हम लोग इस क्लास में डिफरेंशिएशन का पूरा कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं। डिफरेंशिएशन एक इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि पूरा Calculus इसके आगे पीछे घूमता रहता है। तो इसका एक सेकेंड का भी कंसेप्ट अगर आप छोड़ देते हैं तो हम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहते हैं कि आपको Calculus समझ में नहीं आएगी। तो आप समझ गए ना कि इसको एक सेकेंड भी मिस करना काफ़ी घातक सिद्ध हो सकता है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब लोग पूरे क्लास में लास्ट लास्ट तक बने रहिएगा और कंसेप्ट का मज़ा लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम डिफरेंशिएशन का डेफिनेशन लिखेंगे। लिखेंगे यहाँ पे the process of the process of finding a derivative derivative of a function is called differentiation. इसका हिंदी भी लिखाते हैं हम, डिफरेंशिएशन। पहले समझिए, हमने कहा यहाँ पे कि the process of finding a derivative of a function is called differentiation. The process of finding a derivative मतलब कहने का मतलब क्या कि किसी फलन का अवकलज ज्ञात करने की प्रक्रिया को उस फलन का अवकलन कहा जाता है। लिखेंगे यहाँ पे किसी फलन का अवकलज ज्ञात करने की प्रक्रिया को अवकलन कहा जाता है, अवकलन कहते हैं। मतलब क्या हुआ, डिफरेंशिएशन क्या होता है, एक प्रोसेस होता है। किसी फलन का अवकलज ज्ञात करने की प्रक्रिया को अवकलन कहते हैं। The process of finding a derivative of a function is called differentiation. बस बात क्लियर हुआ। अब देखिए यहाँ पे बात समझने का प्रयास कीजिए, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे हम, कंसेप्ट एक एक करके बताएंगे। यहाँ समझिए, कह रहा है इफ, यदि y इक्वल टू क्या है, f ऑफ x है, y इक्वल टू क्या है, f ऑफ x है, तो यहाँ से हम लोग लिखते हैं dy by D x. इसका मतलब क्या होता है, देखिए dy by D x का मतलब होता क्या है, ये होता है f डैश एक्स और इसको y डैश या वाई वन भी कहा जाता है, ठीक है ना। ये क्या है, इसी के बदला में ये संकेत आया है, सिंबल आया है। इसका मतलब देखिए, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है derivative, derivative of y with respect to x, derivative of y with respect to x, मतलब विद रिस्पेक्ट टू पढ़ते हैं इसको, x के सापेक्ष में, सापेक्ष में y का अवकलज, y का अवकलज। बस ध्यान देते चलिए। dy by D x का मतलब क्या होता है, derivative of y with respect to x। इसको हम लोग हिंदी में कह सकते हैं कि x के सापेक्ष में y का अवकलज। दूसरी बात सुनिए, यहाँ पे dy by D x को एक्चुअली होता क्या है, d by d x of y होता है, लेकिन सिंपल, सिंपली हम लोग क्या करते हैं, dy by D x पढ़ते हैं। इसको हम लोग f dash x y dash या वाई वन के रूप में भी लिख सकते हैं। और बातें हैं, पहले समझिए, ये सब सिंबल हैं, डेफिनेशन है, समझ जाएंगे। उसके बाद जब बेस बन जाएगा तो काफ़ी मज़ा आएगा। इसको हम लोग एक और चीज़ कहते हैं, first order derivative, first order derivative, प्रथम, हिंदी समझिए, प्रथम क्रम का अवकलज, प्रथम क्रम का अवकलज एक बार किया गया ना, क्या बोलेंगे, प्रथम क्रम का अवकलज बोलेंगे, प्रथम कोटि का अवकलज, है ना। समझ रहे हैं बात को बढ़िया से। चलिए और भी कुछ बातें उसको समझिए। वैसे ही अगर हम लोग यहाँ लिख देंगे d two y by d x square, चाहे डी एक्स टू, चाहे ऐसे ही पढ़ सकते हैं d square y by d x square, इसको, इसका मतलब क्या होता है, f double dash x y double dash या वाई टू। इसका मतलब साफ है कि दो बार डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं हम, तो इसको हम लोग पढ़ सकते हैं सेकेंड, सेकेंड ऑर्डर derivative क्या होगा? सेकेंड ऑर्डर derivative कहते हैं इसको हम लोग, द्वितीय कोटि का अवकलज। ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अब क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट डेरिवेटिव्स हैं, उनको याद रखना है आपको। उसके बाद उन सबको याद रखने के बाद क्वेश्चन एक एक करके आपको समझाना शुरू करेंगे। क्लियर? तो बात समझने का प्रयास करें, एक भी क्लास नहीं छोड़ना है। आपसे रिक्वेस्ट है कि क्लास में बने रहिए और बढ़िया से कंसेप्ट को समझते चलिए। बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत मज़ा आएगा रियल में, क्योंकि इसके बिना तो कुछ होने वाला है नहीं। और वीडियो अच्छा लग रहा है, क्लास अच्छा लगता है मेरा, तो आप लोग दोस्तों में शेयर भी करना ना भूलें, बिल्कुल ना भूलें। क्लियर? चलिए यहाँ लिखिएगा इम्पोर्टेंट डेरिवेटिव्स, इसको आप लोग फार्मूला के नाम से भी लिख सकते हैं, इम्पोर्टेंट फार्मूलाज। इसका हिंदी होता है महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण क्या अवकलज, महत्वपूर्ण अवकलज आप लोग लिख लेंगे। देखिए क्या है, एक एक करके हम समझाते हैं आपको। यहाँ पे देखिए क्या है, पहला D C by D x बराबर होता है जीरो। यहाँ पे सी क्या है, कांस्टेंट है, इसका मान क्या होगा, जीरो होगा। तो ये आपका हो गया मेन फार्मूला। इसको रेड बॉक्स में हम लॉक कर देते हैं ताकि भागेगा नहीं। चलिए एग्जाम्पल इस पर लेते हैं हम। यहाँ पे एग्जाम्पल क्या है, देखिए कि d two by d x क्या हो जाएगा, जीरो हो गया, क्योंकि टू क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट का क्या होता है derivative, जीरो होता है। ध्यान दीजिए बढ़िया से। दूसरा देखिए d log a by d x, answer होगा जीरो। बोलेगा सर लॉग का तो हम लोग पढ़े हैं वन बाई एक्स, आप जीरो का नाटक क्या कर रहे हैं? बुआ देखिए ये कांस्टेंट हो गया। कांस्टेंट कैसे समझेंगे हम लोग, एक्स के सापेक्ष में कर रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो ऊपर वाले फंक्शन में एक्स तो नहीं ना है, नहीं है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट समझा जाएगा, इसलिए क्या होगा, जीरो होगा। वैसे ही अगर हम लोग देखेंगे तो d sine theta by d x क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि इसमें एक्स नहीं है तो क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। ये फंडा आपका क्लियर हो गया, बात समझ गए ना। जल्दी से इसका थोड़ा सा आप लोग बताइए कि d nine seven zero nine seven one zero double eight two मेरा मोबाइल नंबर है ये, इसको कर दें अगर डिफ्रेंशिएशन तो क्या मिलेगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए हमें। चलिए दूसरा फार्मूला भी हम लोग समझ लेते हैं, बहुत सारा फार्मूला है।
डी एक्स के power n by d x क्या होता है, तो एन इंटू एक्स के पावर एन माइनस वन। चलिए इस फार्मूला को भी हम आराम से लॉक कर देते हैं ताकि आप लोगों को काफ़ी अच्छा से समझ में आ जाएगा। चलिए अब इस पे क्वेश्चन करके हम लोग कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। Derivative का फार्मूला अगर क्लियर हो गया, फार्मूला बढ़िया से क्लियर हो गया, तो समझिए कि सारा काम क्लियर हो गया, सारा काम क्लियर हो जाएगा। फार्मूला से बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे यहाँ पे क्या है, डी एक्स के power seven by d x. चलिए पहला सवाल है ये, क्या होगा, पावर पीछे आएगा, सेवन इंटू एक्स के power seven minus one six हो जाएगा। दूसरा देखिए यहाँ पे डी एक्स के पावर माइनस तीन बाई डी एक्स, पावर में कुछ भी हो क्या फर्क पड़ता है, माइनस या प्लस कुछ भी हो, पावर पीछे तो आना ही है, इंटू एक्स के पावर माइनस वन कीजिए तो माइनस तीन माइनस वन कितना होगा, माइनस चार होगा। इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, माइनस तीन गुने एक बट्टा एक्स के पावर चार, ये भी आंसर हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं, डी बाई डी एक्स और दे रहा है वन बाई एक्स, इसका क्या होगा, तो देखिए ये हो जाएगा आपका, इसको लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं ना, तो हम लोग लिख देंगे एक्स के पावर माइनस वन, तो क्या होगा, पावर पीछे आएगा माइनस वन इंटू एक्स के पावर माइनस टू, क्योंकि पावर में से घटेगा तो क्या होगा, माइनस टू होगा, तो minus one by x square. अब हम करते क्या हैं, तीसरे फार्मूला के रूप में, तीसरे फार्मूला के रूप में इसे ही हम लोग लिख देते हैं d by d x of one by x क्या होगा, minus one by x square होगा। ऐसा क्यों किए हैं हम, इसलिए किए हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज में आता है, इसलिए साफा इसको याद रखना ही आपको पड़ेगा, बिना याद रखे कोई उपाय नहीं। यहाँ पे समझिए अच्छा से। अब देखिए इसका कंसेप्ट समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग four number formula, four number क्या है, फोर नंबर क्या है, d x by d x one होता है। पांचवा d root x by d x क्या होता है, तो वन बाई और टू रूट एक्स होता है। और छठा जो होता है d log x by d x क्या होगा, वन बाई एक्स होगा, है ना। तो ये सारे फार्मूला जो हैं आप बॉक्स में डाल देंगे, अच्छा से समझ में आएगा। सारे फार्मूला आपकी जुबानी याद होना चाहिए। अभी भी अगर याद हो तो आप आराम से लिख लीजिए कमेंट में, लिखिए कमेंट में कि सर हमको याद है, समझ रहे ना। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हुए अभी इतने फार्मूला पे। एग्जाम्पल्स काफ़ी ज़रूरी हैं, एग्जाम्पल्स समझिएगा। और ये सब क्या है, ये सब आपका फार्मूला हुआ। छः फार्मूला बताए, अभी कम से कम दस से बारह फार्मूला भी आपको बताने वाले हैं। सो बने रहिए और देखिए चलिए क्या हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि बहुत मज़ा आने वाला है पूरे क्लास में। एक बार कंसेप्ट बन गया ना तो आपसे बड़ा हीरो इस पूरे माने इंडिया में नहीं होगा, क्योंकि हर एग्जाम आप क्रैक कर सकते हैं, हर एग्जाम आप निकालने की क्षमता रखते हैं। और आपसे हमें बहुत उम्मीद है कि आप अच्छा रिजल्ट हमें देंगे, इसलिए इतना मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, क्योंकि इतना कम टाइम में कोई भी आपको इतना सारा कंसेप्ट देने की कोशिश नहीं करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर पे। डी ई के power x by D x क्या होता है, ई के पावर एक्स होता है। जिस फार्मूला पे एग्जाम्पल सुटेबल बैठता है उसको हम देते हैं। इससे बहुत सारी चीज़ें आगे बताएंगे, देखते चलिए। डी ए के power x by D x, तो ये क्या हो जाएगा, ए के पावर एक्स लॉग ए। इस पे एग्जाम्पल ले सकते हैं हम लोग कैसे, देखिए डी टू के power x by D x क्या हो जाएगा, टू के पावर एक्स लॉग दो, ये नहीं दो लिखेंगे, है ना। दूसरा d by d x of three के पावर एक्स क्या होगा, थ्री के पावर एक्स लॉग थ्री। चौथा तीसरा d by d x of three four के पावर ले दीजिए वो, फोर के पावर एक्स, तो क्या हो जाएगा, फोर के पावर एक्स लॉग फोर। यही क्या हो जाएगा आपका शानदार आंसर हो जाएगा। अब आते हैं यहाँ पे हम लोग नाइन नंबर फार्मूला पे। सबसे पहले मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सबको इस फार्मूला को रेड बॉक्स में घेर देना है, क्योंकि ये भागे नहीं, है ना। चलिए नाइन नंबर में आते हैं। क्या है नाइन नंबर, अब शुरू होती है यहाँ पे मैराथन दौड़ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का। तो d sine x by d x क्या होता है, कॉस एक्स होता है। टेन नंबर है d by d x of cos, d cos x by d x क्या होता है, तो माइनस साइन होता है। एक बात सुन लीजिए बड़े प्यार से, फार्मूला पूछता है एग्जाम में जिसकी शुरुआत सी से होगी, स्टार्ट किससे होगा, स्टार्ट सी से होगा, तो आंसर में क्या आएगा, माइनस आएगा, याद रखिएगा। स्टार्ट सी से होगा तो आंसर माइनस आएगा, सी से स्टार्ट हुआ आंसर माइनस है, ध्यान देख दीजिए यहाँ पे बढ़िया से। तीसरा d by d x of tan x क्या होगा, टेन एक्स का कितना होगा, सेक स्क्वायर एक्स। चौथा D by d x of क्या लिखेंगे अब यहाँ से हम लोग, टेन तो हो गया, अब लिखिए कॉट एक्स, क्या हो जाएगा कॉट एक्स का, तो फिर सी से तो माइनस पक्का आएगा, माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, और ग्यारह, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए, दस, ये हो जाएगा ग्यारह, ये हो जाएगा बारह, नंबरिंग गलत नहीं करना है, सॉरी बारह। चलिए आइए थर्टीन नंबर पे क्या है, d by d x of sec x क्या हो जाएगा, तो sec x into tan x होता है। और फोर्टीन नंबर देखिए formula, d by d x of क्या चीज़, तो कॉसेक का देखिए क्या हो जाएगा, कॉसेक का हो जाएगा यहाँ पे तो minus cosec into cot x. ये चौदह फार्मूला हुआ। अभी छः फार्मूला देंगे इन्वर्स वाला, देखिए तो यहाँ पे समझिए ये आपका हो गया, ठीक है ना। उसके बाद ये हो गया कॉस का माइनस साइन, टेन का सेक स्क्वायर एक्स, कॉट का minus cot cosec square x, sec का सेक इंटू टेन, और क्या हो गया कॉसेक का माइनस कॉसेक, देखिए इंटू कॉट है ना, सी से स्टार्ट माइनस लगा है ना यहाँ पे, है ना, सी से स्टार्ट माइनस लगा है, है सी से स्टार्ट माइनस लगा है, जिसमें स्टार्ट होगा सी से माइनस पक्का आएगा। फार्मूला याद रखिएगा हमेशा। चलिए छः फार्मूला और समझते हैं, तब चलते हैं हम लोग चेन रूल पर, उसको समझेंगे और क्वेश्चन बनना हो जाएगा स्टार्ट बढ़िया से। समझते चलिए बात को अच्छा से, रूल भी समझेंगे डिफरेंशिएशन का, है ना, बिल्कुल आसानी से समझिए। अब आया फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर क्या है फार्मूला, चलिए d by d x of sine inverse x, sine inverse x का डिफरेंशिएशन करने पर रिजल्ट क्या मिलेगा, तो one by one minus x square root में सोलह, d by d x of cos square x क्या हो जाएगा, माइनस वन बाई, फिर सी आ गया, माइनस तो पक्का आना ही था, आना ही था, ऐसा हो जाएगा, है ना। सत्रह, d by d x of tan ले लीजिए, टेन इनवर्स एक्स क्या हो जाएगा, तो one by one plus x square, अठारह, d by d x of cot कर लीजिए, क्या हो जाएगा, minus one by one plus x square. उन्नीस नंबर ले लीजिए, d by d x of sec inverse x क्या हो जाएगा, one by x into x square minus one. और last formula d by d x of cosec, cosec inverse x क्या हो जाएगा, तो कितना होगा देखिए, वन बाई माइनस में x into x square minus one, है ना। तो देखिए फिर यहाँ देखिए ये दो तीन चार पाँच छः, छः फार्मूला हुआ। अब यहाँ देखिए ये क्या है, सी से शुरू हुआ है, सी से शुरू हुआ तो क्या माइनस आया। ये क्या है आपका, सी से शुरू हुआ है तो माइनस लग गया। ये रहा शानदार प्यारा सा लॉजिक, यहाँ से शुरू हुआ है तो क्या रहा, माइनस में लग गया। अब यहाँ से हम लोग, यहाँ से हम लोग नया चीज़ समझते हैं, चेन रूल, और उसे कंसेप्ट को समझकर कैलकुलस को काफ़ी आसान बनाते हैं। बात समझ रहे ना। लेकिन चेन रूल समझने से पहले हम लोग कुछ समझेंगे कि डिफ्रेंसिएशन का रूल क्या होता है, उसे समझ लेते हैं, क्योंकि डिफ्रेंसिएशन का रूल समझे बिना हमारे ख्याल से कोई काम नहीं बनने वाला है। क्लियर? तो पहले समझते हैं हम लोग डिफ्रेंसिएशन का रूल क्या होता है, रूल ऑफ डिफ्रेंसिएशन। लिखेंगे यहाँ पे rules of differentiation, differentiation, rule of differentiation, अवकलन के नियम। हिंदी क्या हुआ, अवकलन के, के नियम। ये हो गया अवकलन के नियम। चलिए देखिए पहला नियम देखिए क्या है। पहला, पहला नियम कह रहा है कांस्टेंट रूल। कांस्टेंट रूल, सबका नाम भी लिख देते हैं। कांस्टेंट रूल, नियतांक नियम क्या है समझिए। कांस्टेंट रूल कहता है कि अगर y is equal to क्या हो, c into F x हो, इसलिए जब dy by D x निकालेंगे हम लोग तो इस c को बाहर कर लेंगे और d f x by d x कर लेंगे, मतलब एफ एक्स का डिफ्रेंसिएशन होगा। यही कहता है कांस्टेंट रूल। ये देखिए, ये लिख देंगे यहाँ पे इफ, यदि ऐसा हो तो ये होगा। चलिए एग्जाम्पल से कंसेप्ट जो है ना बिल्कुल समझ में ज़्यादा आता है। एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे। देखिए y इक्वल टू दिया गया है अगर थ्री एक्स के पावर फोर, तो इसलिए dy by D x क्या होगा, देखिए क्या होगा, थ्री कांस्टेंट है बाहर कर देंगे, डी एक्स के power four by d x हो जाएगा ये, है ना। अब क्या नियम है, फार्मूला अप्लाई कीजिए, चार जो है वो बाहर आएगा, डी मतलब डी एक्स के पावर फोर का डिफरेंशियल करने से क्या मिलेगा, डी एक्स एक्स के पावर फोर दिख रहा है यहाँ पे, तो डी एक्स के पावर फोर क्या होगा, फोर बाहर आएगा और पावर में से कम हो जाएगा। तो आंसर क्या मिल गया आपको, ट्वेल्व एक्स क्यूब। नहीं बुझाया, दूसरा एग्जाम्पल भी लेते हैं हम, एक और एग्जाम्पल लेंगे लेकिन कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। Y बराबर मान लीजिए दिया है four sine x, d y by d x क्या हो जाएगा, फोर बाहर होगा, d sine x by d x. तो ये आपका क्या हो गया, फोर, साइन का फॉर्मूला क्या होता है, साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स। तो क्या मिला यहाँ पे डी वाई बाई डी एक्स का मान आराम से मिल गया, है ना। ये रहा शानदार तरीका। तो मतलब इसमें क्या सीखा हमने कि जो कांस्टेंट था यहाँ पे देखिए, जो कांस्टेंट था क्या किए थे हम यहाँ बाहर कर लिए हैं, कांस्टेंट है यहाँ पे, इसको बाहर कर लिया गया पहले ही, सिर्फ फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन यहाँ पे करेंगे। बात समझ गए ना। चलिए दूसरा नियम समझते हैं। दूसरा नियम क्या है यहाँ समझिए। दूसरा नियम कहता है सम रूल। सम रूल, योग नियम या अंतर नियम भी कह सकते हैं। चलिए d y by d x, समझिए बात को बढ़िया से ऐसे, और इसके सामने क्या है, f x plus minus g x यहाँ दिया गया है। तो क्या करेंगे हम लोग, अलग अलग डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। D by d x f x plus minus d g x by d x, बस यही तो आपका नियम हो गया। ये थोड़ा सा कैमरा को हम ले जाते हैं यहाँ पे, समझ में आपको आएगा हंड्रेड परसेंट क्लियर। चलिए बात समझ गए ना, दिख रहा है। चलिए यहाँ देखिए, तो ये आपका, ये इसको ऐसे भी एक्सप्रेस किया जा सकता है, ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग कि y बराबर क्या हो, u प्लस माइनस v हो। U और v क्या है, x का फंक्शन है, तो dy by D x क्या हो जाएगा, तो d u by d x plus minus d v by d x, अलग अलग हम लोग इसको आ, क्या करेंगे, कर लेंगे। तो ये भी आपका फार्मूला हुआ। अब इसका एग्जाम्पल लेंगे तब जाके मज़ा आएगा। चलिए एग्जाम्पल हम लोग समझते हैं। एग्जाम्पल Y equal to दिया है, यहाँ पे क्या दिया y इक्वल टू, तो लेते हैं हम लोग कि फोर कॉस एक्स प्लस ई के पावर एक्स ये दिया गया है, इसलिए d y by d x क्या होगा, इसको पहले करेंगे हम लोग, चार कॉन्स्टेंट है बाहर आ जाएगा, d cos x by d x plus d e के power x by d x. अब सवाल ये है कि इसके माइनस आएगा तो माइनस फोर कॉस का कितना होता है derivative, साइन होता है ना, साइन एक्स प्लस ई के पावर एक्स, और यही क्या हो गया, आंसर हो गया। इसमें हमने क्या सीखा, इसमें हमने ये सीखा कि हम लोग अगर दो फंक्शन जोड़ के साथ दिया रहे, चाहे यहाँ माइनस लगाते क्या होगा, माइनस लगाते हैं यहाँ पे, प्लस या माइनस माइनस के साथ जुड़ा रहे तो दोनों को अलग अलग हम लोग डिफ्रेंसिएशन करते हैं। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे समझते हैं कि आगे क्या क्या नियम है, प्रोडक्ट रूल और क्वोशेंट रूल, तब समझेंगे चेन रूल। सब कुछ समझ में आएगा, बिना समय दिए कुछ नहीं होता है बुआ। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको एक बार एक ही बार सब आ जाएगा तो गलत फहमी में जी रहे हैं आप। कभी तो पर्दा हटे आँख से। यहाँ देखिए, यहाँ पे बात यह है कि लिखेंगे अगला रूल में तीसरा रूल, क्या तीसरा रूल क्या है, प्रोडक्ट रूल। क्या लिखेंगे, प्रोडक्ट रूल, है ना। यहाँ देखिए इसमें क्या होता है, इसको समझना काफ़ी ज़रूरी है। U into V, U into क्या है, V है। अच्छा u and v क्या है, u and v क्या है, function of x, functions of x, x का क्या है, फलन है, x का क्या है, फलन है। तो अब थोड़ा सा हम लोग यहाँ समझते हैं कि बात क्या है। इसलिए dy by D x क्या हो जाएगा, तो u को बाहर करते हैं, v को हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे, प्लस अब v को छोड़ेंगे, v छोड़ दिए, du by D x कर लेंगे ऐसे। अब क्या लॉजिक है इस चीज़ को हम लोग एग्जाम्पल के सहारे और क्लियर करेंगे। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ पे। एग्जाम्पल Y equal to दिया है x sine x, है ना। कह रहा है कि फाइंड माने निकालें dy by D x. अति सुंदर प्रश्न, काफ़ी बढ़िया सवाल है ये। ये दिया गया है तो निकालने के लिए कहा जा रहा है। पूरा का पूरा हम चैप्टर ही टॉपिक ही वन शॉट करके बता रहे हैं और बड़े आराम से चाहते हैं सब कुछ आपके साथ शेयर करना, बताना, बढ़िया से समझाना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपका अधूरा रह गया। अभी तो बेसिक चला रहे हैं, इसमें इसमें बहुत सारी चीज़ें आएगा जो आपको कंसेप्ट क्लियर करेगा। चलिए आगे देखते हैं, है ना। चलिए सोल्यूशन देखिए कैसे करेंगे। Y equal to क्या है, x sine x है। अब यहाँ पे क्या है ना कि दो गो फंक्शन दिख रहा है, कि यहाँ दिख रहा है कि यहाँ दिख रहा है। जो चतुर होंगे वो इसको यू इसको भी मान लेंगे। तो रूल कहता है इसलिए dy by D x क्या हो जाएगा, तो कहता है कि u को बाहर करो, u को बाहर करो, इसको करो differentiation d sine x pi d x plus, अब क्या करो, अब इसको तो बाहर किया था, इसको डिफ्रेंशिएट किया, इस बेचारे को छोड़ो, अब इसको बाहर करो। अब मतलब मतलब क्या है, दो को समान है तो पहले को छोड़ेंगे दूसरे को करेंगे हम, प्लस क्या करेंगे, दूसरे को छोड़ेंगे पहले को करेंगे dx। अब यहाँ क्या होगा, x sine का क्या होता है derivative, cos x plus sine x, इसका तो वन होता है, फार्मूला तो साफा याद होना चाहिए आपको। तो x cos x plus sine x, समझ रहे ना, x cos x plus sine x, शानदार तरीके से क्या हो गया, ये आंसर हो गया। बात समझ गए ना, यही क्या हो गया आपका फाइनल आंसर हो गया। अभी नहीं बुझाया, एक और लेके बताएं क्या एग्जाम्पल। चलिए यहाँ देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, y is equal to e के पावर x cos x रहा ये, इसलिए dy by D x क्या हो जाएगा। दो गो फंक्शन इसमें भी यहाँ पे हमको दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो क्या करेंगे हम, पहले को बाहर कर लेंगे और दूसरे को डिफरेंशिएट कर देंगे, प्लस अब क्या करेंगे, अब इसको बाहर करेंगे और इसका होगा डिफ्रेंसिएशन किसका, ई के पावर एक्स का, इसका होगा। देखते चलिए बस, फिर आते हैं नीचे। इसका सेम टू सेम लिख लेंगे। कॉस का क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है, प्लस कॉस एक्स तो रहेगा, इसका कितना होगा, e to the power x हो जाएगा। यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। बस सब में क्या है, यहाँ बी के पावर एक्स है, यहाँ बी के पावर एक्स कमन कर लीजिए, तो क्या बचेगा, minus sine x plus cos x. इसी को थोड़ा सजा देंगे हम लोग, तो ई के power x cos x minus sine x क्या होगा, इसी का हो गया आंसर ये, और यही क्या हो गया आपका फाइनल आंसर हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में बात आई होगी कैसे बनाया जा रहा है ये। क्लियर। एक और एग्जांपल लेते हैं हम लोग और जाके समझ में आएगा ज़्यादा से। y equal to x cube sine x, इसलिए d y by d x क्या होगा। चलिए यहाँ भी क्या हो गया, दो फंक्शन हो गया, तो इसको बाहर करेंगे एक्स क्यू को, एक्स क्यू बाहर हो गया, पहला फंक्शन साइन एक्स का होगा डिफ्रेंसिएशन। अगला स्टेप में क्या करना है हम लोगों को, क्या करना है, इसको करना है बाहर साइन एक्स और d x cube by d x. चलिए एक्स क्यू साइन का कितना होगा, कॉस एक्स होगा, प्लस साइन अपने जगह पे रहेगा, इसका कितना होगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ से कुछ कमन नहीं होने वाला है, कमन तो हो भी सकता है, देखिए एक्स स्क्वायर दिख रहा है ना, एक्स स्क्वायर कमन कर लीजिए, तो क्या मिलेगा यहाँ पे, यहाँ मिलेगा x cos x plus three सिर्फ मिलेगा यहाँ पे थ्री, और यहाँ साइन भी है साइन एक्स, ये मिलेगा। अगर आप कमन नहीं भी करते तभी आपका आंसर रहेगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो रूल है, ये प्रोडक्ट रूल जिसमें फंक्शन क्या है गुना के रूप में दिया रहेगा, आपको समझ में आ गया होगा। अभी भी नहीं आया है तो कब नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको समझने का प्रयास करें। अब आ रहा है अगला रूल, कोसेंट रूल, इसमें बट्टा में रहेगा फंक्शन, फिर आएगा चेन रूल, उसके बाद तो क्वेश्चन बनने की सीरीज शुरू हो जाएगी, समझ रहे हैं ना। अब यहाँ से हम लोग देखते हैं क्या हो रहा है। लाइक करते चलिए बुआ, लाइक करते चलिए, और अगर आपके पास कोई सोशल मीडिया है, व्हाट्सएप, फेसबुक जो भी है, उस पर शेयर करते चलिए। इतना तो गुरु दक्षिणा बनता है, ऐसे ही बहुत सारे बच्चे गुरु दक्षिणा देकर पढ़ते हैं।
और गुरु भक्ति होनी चाहिए, नहीं होगा गुरु भक्ति तो दिक्कत होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत बातें होती हैं कभी कभी। रूल नंबर फोर, वाह क्या गजब का रूल है ये, सामने आ रहा है। Quotient rule, quotient rule, quotient rule आ गया। यहाँ समझिए बढ़िया से, इसमें क्या होता है, y is equal to u by v, function जो है बट्टा के फॉर्म में है, मतलब बट्टा बट्टा के रूप में है, u by we के रूप में है। U और v क्या है, दोनों x का फलन है। इसलिए देखिए dy by D x देखिए होता क्या है, होता क्या है dy by D x. देखिए यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग कि नीचे वाले को छोड़ते हैं, पहले नीचे वाले को छोड़ेंगे, ऊपर वाले को करते हैं डिफ्रेंसिएशन माइनस। अब क्या करेंगे हम लोग, इसको छोड़ते हैं और d v by d d v by d x और बाई क्या करते हैं हम लोग, जो नीचे वाला फंक्शन है उसका स्क्वायर कर देते हैं। क्या करते हैं, स्क्वायर कर देते हैं। कितना भी बढ़िया फार्मूला हो, अगर आप उसे एग्जाम्पल के द्वारा नहीं समझते हैं तो सब बेकार है। तो लिखेंगे example, y is equal to दिया है साइन एक्स बाई एक्स। थोड़ा सा इसे ध्यान से देखिए कि ये जो है, ये पूरा जो फंक्शन है, ये फंक्शन जो दिख रहा है आपको, ये किस रूप में है, देखिए u by we के रूप में है, जहाँ पे यह v का काम कर रहा है या u का काम कर रहा है। तो लिखेंगे इसीलिए dy by D x बराबर u by we we के फॉर्म में है। क्या करेंगे, नीचे वाले फंक्शन को बाहर करेंगे, d sine x by d x minus, फिर क्या करेंगे, साइन एक्स को बाहर करेंगे, d x by d x. अब क्या करना है, रूल कहता है कि जो नीचे फंक्शन है उसका स्क्वायर कीजिए, इसका स्क्वायर कीजिए। क्लियर, बात क्लियर हुआ। अब बस आगे आंसर यहाँ पे x साइन का कॉस आएगा माइनस साइन, इसका तो वन आता है, वन लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बाई एक्स स्क्वायर। आंसर हो गया। ना बुझाया ना, एक उससे नहीं बुझाएगा, एक और आपको टैबलेट खाना पड़ेगा। चलिए लीजिए यहाँ पे यहाँ पे दिया है y is equal to, और बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन लेते हैं, e के power x by sine x। चलिए ये दे दिया गया है, बेस क्लियर तो चैप्टर क्लियर, इसलिए dy by D x क्या होगा। देखिए u और v के फॉर्मेट में आ गई, दिस इज कॉल्ड u हो जाएगा, ये ये क्या होगा, v होगा। तो dy by D x क्या होगा, तो क्या करेंगे, देखिए नीचे वाले को छोड़ना है, नीचे वाले को छोड़ना है, ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएशन करना है, माइनस। अब क्या होगा, इसको छोड़िए, नीचे वाले को कीजिए बाई नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे वाले का स्क्वायर। अब यहाँ समझिए आगे, साइन एक्स इंटू ई के पावर एक्स माइनस ई के पावर एक्स, साइन का कितना होगा, कॉस एक्स होगा, बटा साइन स्क्वायर एक्स। अब देखिए क्या होगा, यहाँ से हम लोग ई के पावर एक्स कॉमन कर लेंगे तो साइन एक्स आएगा माइनस कॉस एक्स बटा साइन स्क्वायर एक्स। ये भी आंसर हो गया। इसको आगे भी हम लोग बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं। तो ये क्वोशेंट रूल जो था ये आप समझ गए। अब यहाँ से हम लोग सबसे सुपर रूल जिसका नाम है चेन रूल, उसको समझते हैं कि चेन रूल क्या है। यहाँ देखिए चेन रूल के द्वारा ही तो सारा काम होता है। यहाँ देखिए यहाँ पे क्या है लिखेंगे, यहाँ पे अगला पांचवा रूल क्या है हमारा, चेन रूल। चेन रूल्स, बस समझिए क्या है, श्रृंखला नियम इसका हिंदी होता है। सिंपल भाषा में समझिए कि इसका जो मतलब है श्रृंखला नियम कि देखिए अगर क्या हो, y is equal to f t हो एंड यह t क्या हो जाए, gx हो जाए। मतलब समझिए जो y जो है वो t का फंक्शन है और यह t किसका फंक्शन है, t जो है वो x का फंक्शन है, मतलब t क्या है, x का फंक्शन है। तो इस केस में नहीं, यह इसका है, मतलब यह इसका है, यह किसी और का है, तो मामला थोड़ा सा दिक्कत वाला है। तो क्या हो जाएगा, इसलिए हमको चाहिए dy by D x, y को x के सापेक्ष में डिफ्रेंशिएशन करना है हमें। तो क्या करें बताइए, यहाँ पे लिखेंगे डी वाई, वाई किसका है, वाई तो टी का आना है, तो नीचे लिखेंगे d by d y by d t, into करते हैं, ले जाएंगे इसके ऊपर डी टी बाई टी किसका है, एक्स का है, तो नीचे लिख देंगे एक्स, और यही कहलाता है आपका चेन रूल। क्या कहलाता है, चेन रूल। कैसे इससे हम लोग आराम से क्वेश्चन करते हैं, एग्जाम्पल से समझ में सब कुछ आएगा। चलिए एग्जाम्पल की होगी बारिश। Y is equal to दिया है, देखिए y is equal to दिया है यहाँ पे क्या चीज़, साइन थ्री एक्स ये दिया गया है। कह रहा है find d y by d x, ये आपको बताने हैं। देखिए यहाँ पे कैसे सोल्यूशन करेंगे। यहाँ देखिए y is equal to क्या है, साइन थ्री एक्स है, इसलिए d y by d x is equal to क्या होगा, d sine three x by d, और सुनिए एक फार्मूला समझिए, d sine x by d x क्या होता है, तो कॉस एक्स होता है। तो इस फार्मूला में समझने वाली बात क्या है उसको हम बताते हैं आपको। समझने वाली बात यह है कि साइन का एंगल जो है यहाँ बैठा हुआ है वो यहाँ जब आएगा तब जाकर फार्मूला रेडी होगा, तब जाकर आंसर कॉस एक्स आएगा। तो यहाँ पे क्या बैठा हुआ है, यहाँ पे तीन एक्स है, तो यहाँ भी तीन एक्स आना पड़ेगा। अब क्या करेंगे हम इसको भेजेंगे ऊपर, तो d three x by d x. अब सुनिए क्या हो गया, साइन का कितना होगा, साइन का होगा कॉस, तो कॉस थ्री एक्स, इसका देखिए इसका क्या होगा, थ्री बाहर आएगा, d x by d x. Finally इसका मान क्या होगा, इसका मान तो हो गया होता है एक, इसका मान एक होता है ना, तो हम इसको छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आंसर क्या लिखेंगे हम लोग आराम से, अब लिखेंगे यहाँ पे थ्री कॉस थ्री एक्स, और यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। अब इसके साथ कुछ बातें हैं उसको याद रखिएगा। देखिए कभी भी ऐसा आए सिचुएशन आपको d a x by d x बराबर, तो क्या लिखेगा, सिर्फ एक्स का गुणांक क्या ए है, ए आंसर हो जाएगा। जैसे, और बताते हैं हम एग्जाम्पल में और करके, जैसे यहाँ पे d four x by d x क्या हो गया, फोर आंसर होगा, है ना। D Three x by d x क्या होगा, सिर्फ थ्री हो जाएगा। देख रहे हैं ना, तीन था तो तीन आया है, याद रखिएगा। अच्छा एक बात ये हो गई, दूसरी बात समझिए, कभी भी ऐसा हो एक्स प्लस माइनस बी रहे, यहाँ पे डी एक्स आ जाए तो क्या लिखिएगा, सिर्फ यहाँ से ए आंसर होगा। देखिए बात को समझने का प्रयास कीजिए, एक बात यहाँ बताया हमने, क्लियर, एक बात हमने यहाँ बताया, और इस बात को भी हम क्लियर करते हैं कंसेप्ट एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल वन देखिए, d by d x of four x plus three, x का गुणांक कितना है, चार है ना, आंसर चार होगा। ट्रिक समझिए एक तरीका के, d by d sorry d by d x of seven x minus two, कितना आंसर होगा, सेवन होगा। एक्स का जो गुणांक है वही आंसर होगा, जो कोफिशिएंट है क्या होगा, जो कोफिशिएंट है वही आपका आंसर हो जाएगा। गुणांक से ही मतलब है उसको, सिर्फ गुणांक से मतलब है। क्लियर, बात समझ गए ना। तो मुझे उम्मीद है कि चीज़ समझ में आ गई, इसलिए यहाँ पे तीन था तो तीन लिखे हैं। क्लियर। अब यहाँ पे ये बात तो समझ में आपको आ गया, इसको थोड़ा सा नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए एक एग्जाम्पल हुआ, दूसरा एग्जाम्पल देखिए। एग्जाम्पल लगभग बहुत सारा देंगे, उसी एग्जाम्पल से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, सारा फंडा क्लियर हो जाएगा आपका। बात समझ रहे हैं ना। चलिए सारा फंडा क्लियर हो जाएगा, सारा का सारा। यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, दूसरा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल टू क्या रहेगा, y is equal to दिया है क्या, तो sine three x plus four ये दिया गया है। क्या फर्क पड़ता है, लिखेंगे सॉल्यूशन में यहाँ पे y इक्वल टू क्या है, sine three x plus four है ना, इसलिए d y by d x बराबर d sine three x plus four by, और जो आगे रहता है वही नीचे होता है ना, तो नीचे क्या आएगा, थ्री एक्स प्लस फोर। बस एग्जाम्पल देखते चलिए, मज़ा आएगा ही आपको। ये क्या हो जाएगा, d three x plus four by d x, ये बात हो जाएगी। अब सिंपल बात समझिए, अब देखिए, अब थोड़ा और लॉजिकल बनिए। यहाँ से आपको क्या मिलने वाला है, अभी बताया ना ट्रिक हम, कि सिर्फ x का गुणांक बाहर निकाल लेंगे तो क्या मिलने वाला है बुआ, तो x का गुणांक सिर्फ तीन मिल जाएगा, यहाँ पे तीन मिल जाएगा, और साइन का कितना होगा, कॉस होगा, तो cos three x plus four, एक भी नंबर नहीं कटेगा, शानदार आंसर हो गया। क्लियर। और भी एग्जाम्पल देखिए, तीसरा एग्जाम्पल, तीसरा एग्जाम्पल हंड्रेड परसेंट नंबर मिलेगा आपको।
Y is equal to दिया है sine x square plus two. देखते चलिए क्या हो रहा है। इसलिए यहाँ लिखेंगे सॉल्यूशन में y is equal to sine x square plus two, इसलिए क्या हो गया d y by d x क्या हो जाएगा d sine x square plus two by d x. ये हो गया ना, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे सुनिए बात को अच्छा से, यहाँ x लिखे हैं क्या सही है? नहीं रहेगा सही। आगे वाला चीज़ नीचे लिखते हैं बुआ, आगे वाला चीज़ नीचे लिखते हैं, into d x square plus two by d x. चलिए अब नया चीज़ सीखने को मिलेगा इस क्वेश्चन में। ऊपर आते हैं, साइन का कितना होगा cos, cos x square plus two. अब यहाँ पे ट्रिक काम नहीं ना करेगा तो अलग अलग कर लेंगे हम लोग, d x square by d x plus d two by d x. बिल्कुल जीरो लेवल से समझाए हैं आपको ताकि समझ में आ जाए। तो cos x square plus two गुने इसका कितना होगा टू एक्स हो जाएगा, एक पावर पीछे आएगा, पावर में से घटेगा तो क्या होगा टू एक्स होगा ना। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा जब भी जब जब भी एक्स डी एक्स स्क्वायर की बात आए आंख मूंद कर टू एक्स लिखिए, क्योंकि पावर पीछे आएगा एक्स लिखेंगे और पावर एक कम करेंगे तो वन आएगा ना यहाँ पे, तो एक्स के पावर वन का मतलब क्या, सिर्फ एक्स। इस बात को भी लिखिएगा। क्लास में अगर जो बने रह जाता है किसी भी क्लास से, मेरा कोई भी क्लास हो, किसी भी टॉपिक का, किसी चैप्टर क्लास हो, जो एक बार बना रह जाता है तो उसका साफ काम क्लियर हो जाता है। ऑफलाइन क्लास में भी अगर आप आते हैं उसमें भी लगातार बने रहते हैं तो आपसे बड़ा अच्छा विद्यार्थी कहीं नहीं मिलेगा पूरे शहर में। ये मेरा अपना विश्वास है और बच्चे मतलब कि सही से पढ़ते भी हैं। तो आ, समझने वाली बात ये है कि आप सब लोग बढ़िया से पढ़ने का प्रयास करें और देखते चलिए। तो आंसर क्या मिला finally, two x cos x square. Comment करके हमें ज़रूर बताइएगा लास्ट में कि क्लास कैसा लगा आज का, क्योंकि बहुत मज़ेदार चीज़ें बता रहे हैं आपको। ये बात समझ में आ गया ना? अच्छा, ये बात समझ में आ गया तो क्यों ना हम लोग आ, कुछ और करें अलग, ताकि ट्रिक बन जाए। एक ट्रिक बनाने के चक्कर में हम हैं। एग्जाम्पल नंबर चार पे आते हैं हम। Y is equal to दिया है साइन, साइन छोड़िए दूसरा लेते हैं हम, क्या ले लें आपको, तो लेते हैं सेक, सेक एक्स के पावर फोर। चलिए, इसलिए d y by d x निकालना है आपको, इसको छोड़िए, क्या निकालना है d y by d x. Solution करेंगे यहाँ पे, y इक्वल टू क्या है सेक एक्स के पावर फोर, इसलिए d y by d x क्या हो जाएगा, तो डी सेक, सेक एक्स के power four by d x के power four into d x के power four by d x, जो एंगल है वो नीचे आता है। सेक का क्या होता है, sec x into tan x होता है ना, गुने इसका कितना होगा, इसका तो फोर एक्स क्यू, पावर पीछे आएगा, पावर में से कम होगा, और प्यारा सा आंसर आपके सामने आ गया, कोई आपत्ति नहीं है, समझ रहे ना। सब चीज़ें जितने भी क्वेश्चन आपको दिए, देखिए पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये रहा, तीसरा क्वेश्चन ये रहा, चौथा क्वेश्चन ये रहा, है ना। बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चन कराने का मूड है अभी, और हर क्वेश्चन जो है ना आपके कंसेप्ट को क्लियर करना चाहता है। ये क्वेश्चन भी कसम खाया है कि कंसेप्ट आपका क्लियर करके ही जाएंगे, तो आप कहाँ जाएंगे, बने रहेंगे तो ना मजा आएगा। चलिए बने रहिए और कंसेप्ट का मजा लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और, और सारा क्वेश्चन करते हैं, बहुत मज़ा आएगा। लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए। लाइक और शेयर नहीं करेंगे तो फिर आगे हम क्लास नहीं कराएंगे, मज़ा नहीं आएगा तो हमको, क्योंकि हमको भी उम्मीद है कि जितना लाइक शेयर करते हैं आप लोग, जितने बच्चे ज़्यादा जुड़ते हैं उतना ही हमको अच्छा लगता है। तो यहाँ देखते हैं क्या है यहाँ पे। चलिए अगला एग्जाम्पल है ना, पांचवा एग्जाम्पल देखिए। देखिए सिर्फ दिया है यहाँ पे, कह रहे क्या, डिफ्रेंशिएट। देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन तरीका बदलते हैं, differentiate with respect to x, और क्या कह दिया क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन जो कह रहा है साइन क्यू एक्स, इसका डिफरेंशिएशन करना है। चलिए कुछ बदला नहीं है, सब वही है, लेकिन तरीका बदला है। लिखेंगे सॉल्यूशन में, जब y का जिक्र नहीं होता लिखते हैं let y equal to sine q x, इसलिए dy by d x is equal to क्या होगा, देखिए d साइन है ना क्यू एक्स बाई नीचे क्या होगा, इसके लिए एक शानदार सा फॉर्मूला को याद करेंगे हम लोग, डी एक्स के power n by d x. देखिए पावर का चीज समझिए, पावर का चीज अंदर है, पावर का चीज अंदर है और वही चीज नीचे है। देखिए पावर का चीज समझिए यहाँ पे, मतलब जो कहना चाहते हैं समझिए कि पावर के अंदर वाला चीज, पावर के अंदर क्या एक्स है ना, वही नीचे है, पावर के अंदर वाला चीज नीचे है, पावर के अंदर एक्स है, वही एक्स नीचे है। तब फार्मूला क्या बन रहा है, एन इंटू एक्स के पावर एन माइनस वन, नहीं बन रहा है ना। तो जब ऐसा है तो यहाँ पे पावर के अंदर क्या है, साइन है, डी साइन एक्स गुने d sine x by d x. फंडा समझ में आया ना क्या होगा, क्योंकि ये सब नहीं आएगा ना अगर, तो फिर इंटीग्रेशन हम कैसे पढ़ाएंगे आपको। देखिए तो क्या होगा, पावर पीछे आएगा, पावर में घटेगा तो दो हो जाएगा यहाँ पे डी एक्स, और कॉस साइन कितना होता है कॉस एक्स। यहीं क्या हो गया आपका फाइनल आंसर हो गया। हर एग्जाम्पल कुछ सिखा कर जाएगी और समझा कर जाएगी। बहुत शानदार सा ट्रिक हम बताने वाले हैं, बस देखते चलिए। यहाँ पे यहाँ देखिए y इक्वल टू कह रहा है क्या, y इक्वल टू कह रहा है थ्री एक्स प्लस फोर के पावर सेवन। चलिए लिखेंगे सॉल्यूशन में y इक्वल टू क्या है थ्री एक्स प्लस फोर के पावर सेवन, इसलिए dy by D x क्या होगा, क्या होगा d three x plus four का पावर सेवन, पावर के अंदर क्या है इतना है ना, ये कर देंगे और d three x plus four by seven, power के अंदर वाला चीज नीचे होगा तब फॉर्मूला बनेंगे, बता चुके ना हम। चलिए क्या होगा, पावर पीछे आएगा सेवन इंटू और सेम टू सेम लिख देंगे इसको हम लोग, पावर में से कम हो जाएगा। इसके बाद देखिए इसका ट्रिक बताया ना हम कि जो एक्स का गुणांक वही आंसर होगा, यही आंसर होगा। तो सात तिरका इक्कीस, सात तिरका इक्कीस आंसर क्या होगा, देखिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा सात तिरका इक्कीस थ्री एक्स प्लस फोर के पावर सिक्स, यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। समझ गए ना, कोई दिक्कत तो नहीं है, यहाँ तक बुझा गया। चलिए आगे देखते हैं, आगे भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सेवन नंबर एग्जाम्पल समझिए, सेवन नंबर एग्जाम्पल क्या है, y बराबर दिया गया है e के पावर थ्री एक्स प्लस फोर। चलिए तो क्या मिलेगा डी बाई डी एक्स, लिखेंगे सॉल्यूशन में y बराबर क्या e के पावर थ्री एक्स प्लस फोर, इसलिए dy by D x बराबर क्या मिलेगा d e के power three x plus four by, इसका फंडा क्या है, इसका फंडा ये है कि डी ई के पावर एक्स, देखिए थोड़ा सा जगह बना के लिखते हैं, डी ई के power x by d x same to same होता है। फॉर्मूला नहीं पढ़ाए हैं, सिर्फ फार्मूला के इर्द गिर्द घुमा रहे हैं आपको ताकि सारा कंसेप्ट आपको क्लियर हो जाए। यहाँ देखिए तो जो पावर में है वही नीचे है तब तो फार्मूला बन रहा है ना, पावर का चीज़ नीचे है तब तो फार्मूला बन रहा है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा थ्री एक्स प्लस फोर और गुने ये चल जाएगा ऊपर थ्री एक्स प्लस फोर और बाई डी एक्स।
अब क्या होगा देखिए, सेम टू सेम लिख देंगे यहाँ पे, सेम टू सेम होता है ना, और गुणांक क्या है एक्स का, तीन है, तीन से यहाँ पे गुना कर देंगे तो आंसर क्या मिलेगा, थ्री इंटू ई के power three x plus four, यही क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। आठवां, आठवां नंबर बात समझने का प्रयास कीजिए। आठवां नंबर क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है, इसे हम लोग समझना चाहते हैं। इसका अलग कंसेप्ट मिलेगा आपको, सिर्फ सिंपल सा बात समझिए। अगर दिया है y is equal to क्या, तो e के पावर एक्स क्यू, तो क्या करेंगे हम, देखिए सॉल्यूशन y equal to क्या है, e के पावर एक्स क्यू है, इसलिए d y by d x क्या हो जाएगा बोलिए, डी ई के power x cube by d x cube, power का चिन्ह नीचे होगा, d x cube by d x, है ना, हो गया आंसर आ जाएगा। आप सेम टू सेम लिख दीजिए, इसका कितना होगा थ्री एक्स स्क्वायर। एक बात सुनिए, बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर पीडीएफ नहीं देते हैं क्या, पीडीएफ हाई पीडीएफ हो पीडीएफ ए पीडीएफ ओ पीडीएफ जो करते हैं आप लोग हमेशा मैसेज में, तो देखिए आप लोग इसका कितना प्यारा सा देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। देखिए इसको अगर स्क्रीनशॉट ले लेते हैं आप लोग, देखिए तो कितना प्यारा सुंदर लाल पीला, मतलब लाल रंग का, काला रंग का, ब्लू रंग का, कितना रंगीन बना दिए इसको हम, तो कितना बढ़िया दिख रहा है। इसको बढ़िया से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और लेने के बाद क्या कीजिए, आराम से आप लोग जाके इसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर दीजिए। वो एंड्रॉयड है तो पीडीएफ सिस्टम भी है ना, देखते चलिएगा, है ना। और जो सबसे प्यारा मेरा बच्चा होगा, विद्यार्थी होगा, क्या करेगा, उसको आराम से पीडीएफ बना के हमको सेंड कर देगा, तो हम सबको सेंड कर देंगे, है कि नहीं है। तो चलिए इतना प्यार दिखा दिखाइएगा जरूर आप लोग, अगर समय मिले तो, लेकिन पढ़ाई पर जरूर ध्यान दीजिए आप लोग। आगे बढ़ते हैं, अभी आठ एग्जाम्पल हुआ। एग्जाम्पल ऐसा ऐसा देना चाहते हैं ताकि सारा कंसेप्ट क्लियर हो जाए, सब कुछ दिक्कत दूर हो जाए आपका, आगे कभी ना फंसे आप लोग। अभी रूट वाला बाकी है, बहुत सारा बाकी, लॉग वाला बाकी है, आगे देखिए क्या होता है। चलिए यहाँ पर देखा जाए, दोस्तों में थोड़ा शेयर कर दीजिए आप लोग, आप लोगों से सविनय निवेदन है कि दोस्तों में शेयर करें। और क्लास में जितने भी वन शॉट क्लास चल रहा है, जो लंबा लंबा क्लास चल रहा है अभी, सभी चैप्टर को एक बार आपसे रिक्वेस्ट है कि देखते चलिए। अगर आप क्लास में बने हैं तो अच्छी बात है, अगर क्लास में नहीं बने हैं उसके बाद अगर क्लास को करते हैं तो फास्ट मोड में आप कर सकते हैं क्लास के वीडियो को और उसको देख सकते हैं आप लोग, एक बार समझते चलिए। और बैठ कर पढ़ने का प्रयास कीजिएगा, सो कर ऑनलाइन पढ़ाई नहीं होती है, ये भी आपका आपको बताना चाहते हैं कि सो कर ऑनलाइन पढ़ाई आप नहीं कर सकते हैं बढ़िया से, सो ऑलवेज बैठ कर पढ़ने का प्रयास करें।
चलिए चलिए वीरों महान सेनाओं आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल नाइन क्या कहता है, क्या लेकर आया है, y इक्वल टू लेकर आया है, क्या लेकर आया है, तो लॉग साइन एक्स ये लेके आया है। देखते चलिए क्या से क्या हो जाएगा, देखते ही देखते। देखिए तो क्या मिलेगा, लिखेंगे सॉल्यूशन। देखिए एग्जाम्पल बताने का मतलब क्या है, कंसेप्ट को क्लियर करना। लॉग साइन एक्स, इसलिए dy by d x is equal to क्या होगा, d log sine x by, और देखिए नीचे क्या होगा, तो देखिए d log x by d x क्या होता है, वन बाई एक्स होता है। क्या कहता है ये फार्मूला, कहता है कि जो लॉग है, लॉग के आगे वाला चीज़ नीचे रहेगा, तब वन बाई एक्स आएगा। लॉग के आगे साइन है तो क्या होगा, साइन एक्स नीचे होगा। अप्लाई कर देंगे चेन रूल तो साइन एक्स चल जाएगा ऊपर बाई डी एक्स। अब सुनिए बड़े ध्यान से, वन बाई क्या हो गया, साइन एक्स हो गया। साइन एक्स का कितना होगा, कॉस एक्स होगा। तो कॉस एक्स बाई साइन कितना होता है, कॉट एक्स होता है। यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। बात समझ रहे ना। आगे देखिए दसवां नंबर क्या है, दसवें नंबर में क्या लेकर आए हैं हम, y is equal to log cos x cube. चलिए कुछ नया करते हैं इसमें हम लोग, कुछ नया मिला तो लिखेंगे सोल्यूशन में यहाँ पे y इक्वल टू क्या है, लॉग कॉस एक्स क्यू, इसलिए dy by d x. देखिए नया चीज़ क्या मिला इसमें, d log cos x cube by d, और क्या होगा यहाँ पे, लॉग का आगे का चीज़ नीचे होगा, ये जाएगा ऊपर, d cos x cube by, अब कॉस के आगे का चीज़ होगा नीचे, into d x cube by d x, d x cube by d x, है ना। अब सुनिए बड़े प्यार से, कितना बढ़िया बात निकला यहाँ से। देखिए क्या होगा अब, ये हो जाएगा कॉस एक्स क्यूब, ये होगा माइनस क्या होगा तो माइनस साइन एक्स क्यूब, और ये होगा three x square minus sine by cos क्या होगा टेन, टेन एक्स क्यूब, ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर। सजा के लिख देंगे हम लोग थ्री एक्स स्क्वायर माइनस रहेगा यहाँ पे टेन एक्स क्यूब, और यही क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। समझ रहे हैं ना। चलिए, तो ऐसा बात आपके सामने जब भी आएगा तो बनाने की कोशिश कीजिएगा। लॉग वाला सिस्टम क्लियर आपको समझ में आ गया। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन समझिए। Y इक्वल टू दिया है रूट अंडर साइन एक्स, क्या है रूट अंडर साइन एक्स। आपको जो ये मतलब कि हम बता रहे हैं ये क्या है, ये जो है ना, आप टेंशन ना लीजिए। आपको बताने का मतलब क्या है कि जितने भी बुक्स आप फॉलो करेंगे कहीं से क्वेश्चन आपके सामने आए सब बन जाए। अभी एग्जाम्पल जो है ना, एग्जाम्पल एग्जाम्पल सारा का सारा क्लियर कर आपका कंसेप्ट क्लियर कर देगा। आज तक जितने भी आपको परेशानियाँ हुई होंगी समझने सब टाइप के क्वेश्चन को सब क्लियर हो जाएगा। और एक बार ये सब आपसे बन गया तो इंटीग्रेशन चुटकियों में बन जाएगा आपसे। इसलिए बैठे रहिए, बने रहिए, देखते रहिए, है ना, इंटरेस्ट आता रहेगा। तो क्या होगा यहाँ पर देखिए सॉल्यूशन। अब आप खुद सोचिए कि हम इतने बड़ा टाइम इतना देर तक पढ़ाते हैं, इससे में लगातार बोलना है तो हमको कितनी मेहनत होती होगी। मेरा भी मुंह दुखता है, मुझे भी तकलीफ होती है बोलने में लगातार, इतना देर तक कौन बोलता है, हम बोलते हैं। तो हम मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो आपको भी मेहनत करना पड़ता है ना। तो लिखेंगे यहाँ पे y इक्वल टू क्या है, रूट अंडर साइन एक्स है। अब इसके लॉजिक को समझे बिना हम कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, लॉजिक समझिए। D root x by d x क्या होता है, one by two root x होता है। कह रहा है क्या कि जो रूट के अंदर है वही नीचे होगा तब फार्मूला बनेगा। रूट के अंदर वाला चीज़ नीचे होगा, रूट के अंदर वाला चीज़ नीचे होगा, रूट के अंदर वाला चीज़ नीचे होगा तो फार्मूला बनेगा। तो ले लीजिए ना, रूट के अंदर वाला चीज़ नीचे तो फार्मूला बनेगा। चलिए रट्टा मार लीजिए बात। तो इसीलिए यहाँ थोड़ा सा हम बाउंड्री खींचते हैं ताकि कन्फ्यूजन आपको नहीं होगा। इधर की बातें हैं। D y by d x क्या होगा, d root sine x by d, ये क्या होगा, sine x into d sine x by d x. Clear? क्या होगा, one by two root sine x गुने क्या होगा, ये कॉस एक्स हो जाएगा। बात समझ गए ना? और इसी को हम सजा के लिख सकते हैं या इतना भी लिख सकते हैं answer, cos x by two root sine x, answer हो गया। तो रूट वाला सिस्टम समझ में आया कि नहीं आया? अभी मन नहीं भरा है तो सिंपल सिंपल है, और कॉम्प्लिकेटेड करके हार्ड करके जब क्वेश्चन कराएंगे हम तो और मजा आएगा। लेकिन सबसे पहले हम लोग कुछ ट्रिक समझ लेते हैं, इतना सारा बात, ताकि जल्दीबाजी में कैसे यूज करेंगे हम लोग अच्छा से। चलिए कुछ ट्रिक समझा जाए। यहाँ पे लिखेंगे इम्पोर्टेंट ट्रिक्स, इम्पोर्टेंट ट्रिक्स। ये जो ट्रिक्स हैं आपको काफ़ी हेल्प करेंगे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करने में, और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाला है। तो जितना भी हेल्प मिलेगा वो कब मिलेगा, जब पूरे ट्रिक्स को समझेंगे तब। चलिए महत्वपूर्ण ट्रिक के लिए देखिए, पहला ट्रिक क्या है। पहला ये है, जितना भी हम लोग पढ़े हैं उसमें से क्या निकला है कि देखिए यहाँ पे d by d x of sine a x बराबर है। समझिए क्या हुआ है, हुआ क्या है कि यहाँ पे साइन हो कॉस हो कुछ भी हो, करना क्या आपको, सबसे पहले इसका derivative लिखना है। साइन कितना होता है, कॉस एक्स होता है, तो कॉस ए एक्स है तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे साइन ए एक्स है तो क्या लिखेंगे, कॉस ए एक्स लिख देंगे। उसके बाद गुणांक क्या है, यहाँ पे ए है, ए से गुना कर देंगे। ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, साइन ए एक्स है, साइन का derivative क्या किया है हम, derivative, derivative का मतलब अवकलज, derivative क्या है, कॉस होता है, साइन का कॉस लिख दिया हमने, एक्स है तो एक्स लगा दिया। उसके बाद क्या किया, जो गुणांक है उसे यहाँ पे गुना कर दिया, ये मिला ट्रिक। अब एग्जाम्पल क्लियर करेगा कि कैसा इंपॉर्टेंट है ये trick. D by d x of sine three x क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले क्या करेंगे, साइन कितना होता है, कॉस होता है, cos three x, sine x का derivative कॉस, कॉस होगा लिख दिया हमने, थ्री थ्री है तो क्या किया हमने, थ्री लिखा है यहाँ पे, तीन से यहाँ पे गुना कर देंगे। एक और लीजिए ट्रिक यहाँ पे, एक और एग्जाम्पल से समझ में आएगा ट्रिक यह, तो क्या हो जाएगा, डी टेन फोर एक्स। अब बताइए हमें क्या फ़र्क पड़ता है, टेन हो चाहे कुछ भी हो, टेन का कितना होता है, sec square x, sec square four x, गुणांक कितना है, चार है, चार से गुना कर देंगे। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये एग्जाम्पल भी आपके कंसेप्ट को क्लियर करेंगे। एक ट्रिक ये हुआ। दूसरा देखिए, दूसरा ट्रिक क्या है उसको समझिए। दूसरा ट्रिक है D by d x of sine a x plus minus b रहेगा तो क्या होगा, क्या होगा देखिए यहाँ पे कि सबसे पहले करना क्या है, साइन का कितना होता है derivative, कॉस होता है, तो कॉस लिख देना यहाँ पे, cos a x plus b, गुणांक क्या एक्स का ए है, ए से गुना कर देंगे। क्लियर बन गया ट्रिक, ये ये मिला आपका ट्रिक, शानदार ट्रिक। अब एग्जाम्पल क्लियर करेगा कि इस ट्रिक का कितना महत्व है, है ना। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, d by d x of sine two x plus five, sine का derivative क्या होगा तो कॉस होगा, cos two x plus five लिख दिया हमने, और गुणांक क्या है दो है, यहाँ दो लिख देंगे, आ गया आंसर, है कि नहीं है। अगर एक और लेते हैं एग्जाम्पल तो क्या होगा, डी बाई डी एक्स, उसके बाद ले लेते हैं हम कॉस, क्या यहाँ हटाइए ऐसे लिखते हैं, cos four x minus seven, क्या होगा, कॉस का कितना होता है तो माइनस होता है, तो minus sine four x minus seven, और गुणांक कितना है फोर है तो फोर लगा देंगे, आंसर हो गया। बात समझ गए ना, इसका काफ़ी यूज होगा क्वेश्चन को सोल्व करने में। तीसरा ट्रिक देखिए, तीसरा ट्रिक क्या है, देखिए तीसरा ट्रिक क्या है, डी बाई डी एक्स। अब दोनों ट्रिक का बाप निकल गया ये, कैसे, सिंपल समझिए, साइन यहाँ लिख दिया फंक्शन कोई भी एफ एक्स, तो क्या करना है हम लोग, लिखना है क्या हम लोगों को, साइन का कितना होगा कॉस, तो कॉस एफ एक्स लिख देंगे, है ना, और गुना में इसका डिफरेंशिएशन एफ डैश एक्स, बताया है ना शुरू में कि एफ डैश एक्स का मतलब क्या होता है। अब ये ट्रिक क्या कह रहा है, इसके एग्जाम्पल से समझ में आएगा। एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे, y बराबर क्या दिया गया है तो साइन x के पावर फोर दे दिया गया, इसलिए d y by d x क्या हो जाएगा, देखिए क्या हो गया, क्या हो गया, तो साइन का कितना होता है, साइन का होता है कॉस, तो कॉस लिख देंगे, कॉस एक्स के पावर फोर गुने इस फंक्शन का कितना होगा तो फोर एक्स के पावर थ्री होगा। जो फंक्शन आगे है उसका भी derivative निकाल दीजिए, समझ रहे ना, ये आपका एग्जाम्पल रहा है ना, बात समझ गए ना। बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जो छोटे तरीके से बता रहे हैं, काफ़ी आसान तरीके से बता रहे हैं। वाई बराबर मान के चलिए दिया है कॉस कॉस रूट एक्स दे दिया, इसलिए d y by d x क्या होगा, ट्रिक से बनाइए, तो कॉस का कितना होगा माइनस साइन रूट एक्स लिख देंगे, और गुना में क्या आ जाएगा, रूट एक्स का कितना होता है one by two root x होता है। ऐसे हम लोग काम कर लेंगे, आप समझ रहे हैं ना बात को बढ़िया से, इस तरीके से हम लोग काम करते हैं। अभी तीन ट्रिक हुआ, आगे देखिए क्या क्या है, आगे बहुत कुछ है बुआ, समझते चलिए।
आगे बहुत ट्रिक है, बहुत चीज़ें हैं, जब आप समझेंगे तब जाके काम बनेगा, नहीं तो काम नहीं बनेगा, समझ रहे हैं ना। यहाँ देखिए फोर नंबर में क्या है, d by d x of e के power a x plus minus b. पहले हम लोग सिर्फ ए एक्स वाला ही कंसेप्ट क्लियर करते हैं, इसको ही समझते हैं। होता क्या है देखिए, सेम टू सेम लिखने के बाद गुणांक क्या है, ए है ना, ए से यहाँ गुना कर देते हैं। ये मिल गया आपको ट्रिक, प्यारा सा ट्रिक मिला आपको ये, है ना। ये देखिए, ये एग्जाम्पल क्लियर करेगा कंसेप्ट को। एग्जाम्पल देखिए, डी ई के पावर चार एक्स बाई डी एक्स क्या हो जाएगा, तो सेम टू सेम लिख देना है, है ना, और उसके बाद चार से गुना कर देना है। बात क्लियर हो गया। पांचवा ट्रिक देखिए, d by d x e के पावर क्या हो जाएगा, तो a x plus minus b, तो इसका होता है सेम टू सेम लिख दीजिए, क्लियर। उसके बाद क्या कीजिए आप आराम से यहाँ से एक्स का गुना किया है, ए से गुना कर दीजिए। ये रहा ट्रिक आपका, क्लियर। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल समझ, एग्जाम्पल समझ में आएगा क्या कंसेप्ट क्या होता है। D by d x e के power seven x minus three, same to same लिखने के बाद एक्स का गुणांक क्या है, सात है, सात से गुना कर देंगे, यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। समझ रहे हैं बात को बढ़िया से। और दोनों ट्रिक का एक बाप ट्रिक है, मास्टरमाइंड ट्रिक, उसको समझिए क्या है ट्रिक को। यहाँ देखिए d by d x e के पावर एफ एक्स क्या हो जाएगा, सेम टू सेम लिख देना है आपको, है ना, गुना इसका डिफ्रेंसिएशन, बस। ये देखिए ये ऐसा ट्रिक है ना, ओवरऑल ट्रिक समझिए इसको, सारा काम आसान कर देगा। कैसे, देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल y इक्वल टू मान के चलिए दिया है, चाहे ऐसे समझिए, d by d x e के पावर कॉस एक्स, क्या हो गया आंसर इसका, ऑब्जेक्टिव बोलिए, सेम टू सेम लिख दीजिए, गुने कॉस एक्स का क्या होता है derivative, साइन एक्स होता है, लेकिन माइनस में, माइनस यहाँ लगा दीजिए। दूसरा समझिए, D by d x, e के पावर दिया यहाँ पे x के power four, same to same लिखने के बाद इसका derivative क्या होगा, फोर पावर पीछे आएगा, क्यू हो जाएगा। आप समझ रहे हैं ना। एक और लेते हैं हम लोग, d by d x, e के पावर साइन इनवर्स एक्स, क्या होगा, सेम टू सेम लिखने के बाद आप क्या कीजिए, इसका derivative निकाल लीजिए, तो वन बाई कितना होता है, वन माइनस एक्स स्क्वायर। आप समझ रहे हैं ना, ये ट्रिक भी काफ़ी यूजफुल रहा आपके लिए। ऐसे ट्रिक्स जब अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, क्वेश्चन जो होगा बहुत जल्दी बनेगा। चलिए सातवां ट्रिक देखिए, सातवां नंबर ट्रिक क्या है, डी बाई डी एक्स दिया गया है लॉग एफ एक्स। ये करना क्या है, वन बाई एफ एक्स लिख देना है आपको यहाँ पे, और गुना में इस फंक्शन का डिफ्रेंसिएशन लिखना है बस। इस ट्रिक को देखिए हम कैसे बॉक्स में डालते हैं ताकि भागेगा नहीं। एग्जाम्पल समझिए, एग्जाम्पल क्लियर रहेगा कंसेप्ट को। D by d x of log sine x, करना कुछ नहीं है आपको, सिंपल समझिए। साइन एक्स क्या हो गया, फंक्शन आ गया, वन बाई साइन एक्स कर दीजिए गुने, इसका डिफ्रेंसिएशन करने पर रिजल्ट क्या आता है, कॉस आता है ना, लिख देंगे कॉस। तो कॉस बाई साइन क्या होता है, कॉट होता है, कॉट एक्स। बात समझ रहे ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे ट्रिक्स हैं, बहुत सारे ट्रिक्स हैं ऐसे जिसको आप अच्छा से यूज करके मतलब कि आगे बढ़ सकते हैं। तो ऐसे ट्रिक्स भी आगे बताते चलेंगे हम, इतना नोट कर लीजिए और आगे हम लोग और अच्छा से पढ़ते हैं। अब यहाँ से हम लोग अगला एग्जाम्पल समझते हैं। देखिए अगला एग्जाम्पल क्या है, देखिए y is equal to दिया गया है e का पावर साइन इनवर्स x है ना। देखिए लॉजिकली नहीं बनाना है आपको, ट्रिकली नहीं बनाना है, मेथड समझना है। इसलिए देखिए यहाँ पे कैसे सोल्यूशन करेंगे हम लोग, लिखेंगे सॉल्यूशन में y is equal to क्या है, e के पावर साइन इनवर्स x है, इसलिए dy by d x is equal to d e के power sine inverse x by d, जो पावर में रहता है नीचे आता है ना, ऊपर चल जाएगा ये, तो क्या होगा inverse x by d x. क्या हो गया देखिए, ये हो गया e के पावर साइन इनवर्स एक्स गुने one by one minus x square. इसे ट्रिक से भी करना आप सीख लिए हैं, तो ट्रिक से जल्दी बन जाता है। लॉजिकल पूछेगा दो मार्क में या तीन मार्क में, चाहे पाँच मार्क में, तो ऐसे बनाइएगा। चलिए आगे भी सुनिए मेरी कहानी, क्योंकि ये कहानी आपके लिए काफ़ी यूजफुल रह रहा है। देखिए y is equal to दिया है साइन इनवर्स थ्री एक्स। चलिए कैसे बनाएंगे हम लोग, लिखेंगे सॉल्यूशन। Y इक्वल टू क्या है, साइन इनवर्स थ्री एक्स है, ठीक है ना। इसलिए d y by d x is equal to d sine inverse three x by, अब साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला थोड़ा समझ लिया जाए, क्योंकि बिना समझे तो हम आपको छोड़ने वाले हैं नहीं, बिना समझाए नहीं छोड़ेंगे आपको हम। यही ना होता है फॉर्मूला। इस फॉर्मूला में आपको क्या खास दिखाई दिया? हमको तो यही दिखाई दिया है कि यहाँ पे जो आगे रहेगा वो नीचे होगा, तब फॉर्मूला बनेगा। शायद आपको भी ऐसा ही दिखाई दिया होगा। हंस हंस क्या रहे हैं, देखिए यही तो सच बात है। चलिए, तो आगे वाला चीज़ नीचे होगा, थ्री एक्स, ये चल जाएगा ऊपर three x by d x. I hope आप समझ रहे हैं। चलिए फार्मूला को समझते हुए यहाँ पे क्या होगा, साइन का क्या है वन बाई वन माइनस जो यहाँ है उसका स्क्वायर कीजिए, थ्री एक्स है स्क्वायर गुने, यहाँ पे सिर्फ यहाँ से क्या निकलता है, ट्रिक बता चुके हैं ना, थ्री निकलता है, तो आंसर कितना मिलेगा, three by root over one minus nine x square, answer हो गया। समझ रहे हैं बात को बढ़िया से, कोई दिक्कत? चलिए नहीं दिक्कत है। आगे देखिए शानदार क्वेश्चन यहाँ पे y इक्वल टू दिया है sine a x plus b by cos c x plus d. देखने में कितना भारी क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन भारी नहीं ना है, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए कैसे सोल्यूशन करेंगे। y इक्वल टू क्या है, साइन एक्स प्लस बी है कि नहीं है, by cos c x plus d. अच्छा नीचे कॉस है तो उसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, sine a x plus b गुने नीचे तो ऊपर जाएगा तो क्या होगा, सेक हो जाएगा ना, sec c x plus d नहीं हो जाएगा, sec c x plus d हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हम आपको बता देना चाहते हैं, पक्का हो जाएगा। देखिए अब समझिए, इसलिए d y by d x क्या होगा, दो गो फंक्शन, एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है, इसको बाहर करेंगे इसका डिफ्रेंसिएशन होगा, इसको बाहर करेंगे इसका डिफ्रेंसिएशन होगा। लिखेंगे हम लोग साइन एक्स को बाहर कर दिया, क्या होगा, ए एक्स प्लस बी और डी। और हमारे ख्याल से अगर इस चीज़ को हम लोग थोड़ा सा इधर सोल्व करें तो और अच्छा रहेगा। इसको लिख लीजिएगा, नोट कर, कर लीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा जगह की कमी हो जाएगी। यहाँ से हम यहाँ से हटा लेते हैं, चलिए यहाँ से हटा लेते हैं, चलिए यहाँ से लिखेंगे यहाँ पे, या क्या हो जाएगा यहाँ से, तो y, क्या लिखेंगे हम लोग, y equal to क्या होगा, तो sine A x plus B तो मिला ही था, साथ में क्या मिला था, तो वन बाई कॉस, देखिए sine x by cos x दिया है, मतलब ये कुछ भी है, मतलब मान के चलिए ए दिया है, या इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, कैसे, साइन एक्स गुने वन बाई कॉस लिख सकते हैं ना, तो वन बाई कॉस तो सेक आ जाएगा, तो sec C x plus D. चलिए ये आ गया, ये हो गया दो पार्ट। इसलिए d y by d x क्या होगा, साइन एक्स को बाहर करेंगे, साइन एक्स प्लस बी बाहर हो गया, इसे करेंगे differentiation sec C x plus D by d d C x plus D into d C x plus D by d x plus plus ये बाहर हो जाएगा sec C x plus D into D sine, क्योंकि इसको बाहर करेंगे ना हम लोग, अब इसको करेंगे, देखिए u into we पे, इसको बाहर किए, इसको डिफ्रेंशिएट किया, अब क्या करेंगे आराम से इसको जो डिफ्रेंशिएट कर दिया ना छोड़ देंगे बेचारे को, अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, सिखा चुके हैं ना हम, देखिए कैसे बन रहा है, अब उतारेंगे तो नहीं ना होगा, गुने d x plus B by d x. चलिए साइन का मिला साइन सेम टू सेम मिला, सेक का क्या होता है, सेक का होता है sec x into tan x, तो sec C x plus D into tan C x plus D. चलिए अब इसको मिटा देने में कोई हर्ज नहीं है, क्लियर क्लियर। और प्लस सेक, और एक और बात सुनिए, यहाँ पे मिस्टेक हम लोग कर सकते हैं, नहीं नहीं किए हैं, इसमें से क्या मिलेगा, इसमें से सी मिलेगा ना, देखिए इसमें सी मिलेगा, जो सी मिलेगा उसको गुना कर दीजिए यहाँ पे सी, इसको आइए sec C x plus D गुने साइन का होता है cos, cos A x plus B, इससे निकलेगा ए। अब करना क्या है, अरेंज करके लिख देना यहाँ पे, क्या हो जाएगा, सी आएगा बाहर, C sine x plus B, ये साइन है, into sec C x plus d into tan C x plus d plus a sec C x plus d into cos A x plus b. Clear नहीं दिख रहा है? यहाँ देखिए दिखेगा, सब दिखेगा। क्लियर समझ में आ गया ना? तो इतना आंसर होगा। तो आपको ये जो है ना, ये यहाँ से बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं, इस तरह नहीं बना पाते हैं। यही चीज़ सिखाना था कि जो क्वेश्चन हार्ड लगता है ना, आसान हो जाएगा वो। क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं एग्जाम में, आप ले लीजिएगा, इससे बढ़िया समझ लीजिएगा। चलिए मिटाते हैं, हबड़ाने से कुछ नहीं ना होगा। आइए फिर देखिए यहाँ पे अच्छा से समझने का प्रयास कीजिए, सब कुछ आसान हो जाएगा कंसेप्ट जब बन जाएगा तब। तो चेन रूल से अगर इतने ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आप जाके बना सकते हैं। थोड़ा सा आपको हम एक होमवर्क देना चाहेंगे कि 5.2 एंड 5.4 एनसीईआरटी बुक का एक बुक तो चाहिए ना, एनसीईआरटी बुक। कौन सा बुक देना है आपको? एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी से आप जाके ये एनसीईआरटी बुक से बना सकते हैं, आपसे बन जाएगा ये, ठीक है ना। तो इतना करने के बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए लिखते हैं हम लोग, यहाँ हटाइए इसको, आगे समझते हैं। यहाँ पे लिखेंगे क्या, differentiation of, differentiation of implicit function, implicit function, implicit function का हिंदी होता है अस्पष्ट फलन, ये होता है अस्पष्ट फलन होता है। बस इसको हम लोग ज़्यादातर डिस्कस नहीं करेंगे, बात समझेंगे बढ़िया से और क्वेश्चन बनाना शुरू करेंगे। चलिए यहाँ देखिए, इसमें क्या है समझने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पे y equal to x square plus two x plus one, y equal to sin x plus cos x, एक केस ऐसे बनाते हैं। और यहाँ दिया गया है x square plus y square बराबर इक्यासी, x y plus sine y equal to x square plus y square plus nine.
इन दोनों केसेज में क्या आपको समझ में आता है? देखिए क्या समझ में आ रहा है दोनों केस में। देखिए दोनों केस में ये समझ में आपको आना चाहिए इधर क्या है कि y सिर्फ एक साइड में है और x सिर्फ एक साइड में है, x वाला अलग है y वाला अलग है। मतलब क्या है समझिए, बात सुन लीजिए क्योंकि लिखना जुर्म है। यहाँ पे जो भी है वो क्या है, y equal to F x के रूप में आ रहा है, मतलब साफ स्पष्ट है, y जो है x के रूप में व्यक्त कर दिया गया है। इधर क्या हो रहा है कि x y मिक्स है, मतलब ये जो फॉर्मेट बनेगा वो ऐसे बन रहा है, एफ एक्स वाई बराबर सी, मतलब एफ एक्स वाई बराबर एक कांस्टेंट के रूप में बन रहा है। इसमें कह रहा है क्या कि ये जो फंक्शन है मिक्स फंक्शन है, इसमें y जो है x के रूप में स्पष्ट नहीं है, वो फंसा हुआ है, उलझा हुआ है, इसमें साफ स्पष्ट है। तो इस टाइप के फंक्शन को तो हम लोग पढ़ लिए डिफ्रेंशिएशन करना कि y अलग रहेगा तो डी वाई बाई डी एक्स निकाल लेंगे। इस टाइप के फंक्शन को हम लोग नाम ले लेते हैं एक्सप्लिसिट फंक्शन, एक्सप्लिसिट फंक्शन, अस्पष्ट फलन। क्या होता है? अस्पष्ट फलन, सिर्फ अस्पष्ट लिख दीजिए, अस्पष्ट फलन। और ये जो है यही क्या होगा आपका इम्प्लिसिट फंक्शन है। क्या है? इम्प्लिसिट फंक्शन सब है, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन का सोल्यूशन कैसे होगा इसको सीखना है हम लोगों को। चलिए एग्जाम्पल से हम लोग सीख लिया जाए, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। बात समझ गए ना। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन एक लेते हैं। यहाँ पे कह रहा है इफ, इफ क्या है यहाँ पे क्वेश्चन कि x square plus y square equal to four, then find d y by d x. ये प्यारा सा क्वेश्चन हुआ। क्वेश्चन क्या है, x square plus y square equal to four हो गया, तब आप डी वाई डी एक्स निकालिए। तरीका सीख लीजिए, ऐसे क्वेश्चन बन जाएगा आपसे। सॉल्यूशन एक बुक तो साथ साथ में होना ही चाहिए जिससे आपको क्वेश्चन सोल्व करने में फ़ायदा हो। यहाँ देखिए तो क्या है, गिवन लिखेंगे, गिवन तरीका से, given x square plus y square equal to four लिखेंगे यहाँ पे differentiating, differentiating both sides with respect to x. Hindi समझ लीजिए इसका, x के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, x के सापेक्ष दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या होगा। चलिए ये हिंदी वाले भैया लिख लेंगे, आप लोग थोड़ा लाइक करते चलिए ताकि कॉन्फिडेंस बढ़ता रहे मेरा। चलिए तो क्या हो जाएगा, इसलिए d x square by d x plus d y square by y नीचे हो जाएगा ये डी। देखिए कभी भी याद रखिएगा डी वाई स्क्वायर बाई यहाँ पे माने डी एक्स के रिस्पेक्ट में करना हो तो नीचे वाई आ जाएगा और d y by d x, ऐसे हम लोग तोड़ेंगे, समझ रहे हैं बात को ना, इसी स्टेप को तोड़ रहे हैं यहाँ पे। D y by d x is equal to क्या होगा, d four by d x. अब यहाँ क्लियर बात समझिए, ये हो जाएगा टू एक्स प्लस ये क्या होगा टू वाई गुने d y by d x बराबर जीरो, ये हो गया जीरो। अब यहाँ सुनिए बात को बढ़िया से, टू वाई गुने d y by d x बराबर ये जाके इधर क्या होगा माइनस में हो जाएगा, तो क्या होगा माइनस में होगा तो ये कट जाएगा, कट जाएगा। तो सिंपल बात है, इसलिए लिख सकते हैं क्या, इसलिए क्या होगा, इसलिए d y by d x बराबर माइनस एक्स बाई वाई, और यही क्या हो गया आपका फाइनल आंसर हो गया। क्या हो गया, फाइनल आंसर हो गया। समझ रहे हैं ना आप लोग। एनसीईआरटी बुक जाकर देखिएगा और 5.3 में अभी 1 से लेकर 8 तक ट्राई कीजिएगा, 1 से लेकर 8 तक ट्राई कीजिएगा। चलिए कुछ और भी क्वेश्चन करते हैं सब्स्टिट्यूशन के साथ में, देखिए वो क्या है और सब्स्टिट्यूशन का मेथड क्या होता है वो समझते हैं। सारा डिफ्रेंसिएशन क्लियर हो जाएगा आपका, बस थोड़ा देर और बने रहिए मेरे साथ। यहाँ लिखिएगा इम्पोर्टेंट सब्स्टिट्यूशन, इम्पोर्टेंट सब्स्टिट्यूशन, महत्वपूर्ण प्रतिस्थापन, महत्वपूर्ण प्रतिस्थापन।
महत्वपूर्ण प्रतिस्थापन आ, क्या है, इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। बस दिमाग में बसा लेना है कि a square plus x square, ऐसा केस कहीं दिखाई देता है रूट में चाहे रूट के अंदर, तो हम लोग एक्स के स्थान पे जनरली ए टेन थीटा या एक्स बराबर ए कॉट थीटा पुट कर सकते हैं। दूसरा, ज़्यादा नहीं बताएंगे इसमें, बस a square minus x square दिखाई दे आपको तो आप एक्स के जगह पे ए साइन थीटा और ए कॉस थीटा पुट कर सकते हैं। अगर आपको x square minus a square दिखाई दे रहा है कहीं भी, अगर ऐसा केसेज है तो उस केस में क्या पुट करते हैं, लिखेंगे एक्स बराबर ए सेक थीटा, एक्स बराबर ए कॉसेक थीटा। समय के अनुसार ऐसा प्रूफ कर सक पुट कर सकते हैं। और भी है केसेस, उस केसेस को भी समझना काफ़ी ज़रूरी है। कहीं ए माइनस एक्स का केस दिख रहा है, रूट में हो, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है क्या, तो उस केस में x इक्वल टू आप a cos two theta put करें तो बेहतर होगा। ये सब सब्स्टिट्यूशंस हैं, बट कुछ फार्मूला भी है, ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला, टी फार्मूला लिखिए, टी फार्मूलाज, त्रिकोणमितीय फार्मूलाज समझिए। इसको समझना तो नियतांक आवश्यक है, नहीं तो काम गड़बड़ हो जाएगा। देखिए गड़बड़ क्या हो सकता है, नहीं याद होगा तो पहले समझिए फार्मूला को। समझना क्या है, यहाँ देखिए कि cos two x is equal to one minus tan square x, theta लिखिए अच्छा रहेगा, tan square theta by one plus tan square theta, tan के फॉर्म में ये फॉर्मूला होता है। इसका और भी फॉर्मूला मिल सकता है, बहुत सारा फॉर्मूला है कॉस का। Cos square theta minus sine square theta भी होता है इसका फॉर्मूला, है ना। और भी है one minus two sine square theta, ऐसे भी कर सकते हैं। Two cos square theta minus one भी ले सकते हैं हम लोग, है ना। दूसरा देखिए, साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta into cos theta, tan के फॉर्म में होता है two tan theta by one plus tan square theta. समझते चलिए, काम देगा। तीसरा, tan two theta is equal to क्या होता है, two tan theta by one minus होता है यहाँ पे टेन स्क्वायर थीटा। आगे देखिए, टेन थ्री थीटा बराबर क्या होता है, three tan theta tan cube theta by one minus three tan square theta. ये शानदार सा फार्मूला है और बहुत सारा फार्मूला है, उसको भी आप याद कर सकते हैं, हाफ एंगल फार्मूला भी याद कर सकते हैं। अब कुछ इसका यूज करके हम आपको समझा रहे हैं ताकि आपका कंसेप्ट जो है थोड़ा सा और क्लियर हो जाए। चलिए यहाँ पे क्या है, यहाँ से लिखेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन है, क्वेश्चन लेते हैं। क्या है क्वेश्चन देखिए, if y equal to sine inverse two x by one plus x square ये दिया गया है, find d y by d x, find d y by d x. अगर इसे आप बनाते हैं मेथड, मेथड से, तो मतलब सिंपल मेथड से चेन रूल आप लगेगा बनाते हैं तो समझिए कि बैंड बज जाएगा आपका, आज ही बैंड बज जाएगा। तो यहाँ से बनाएंगे हम लोग तरीका अप्लाई करके। Y इक्वल टू क्या है, साइन इनवर्स क्या है, two x by one plus x square है, है ना ये। अगर हम यहाँ टेन पुट करें तो क्या मिलेगा, फॉर्मूला मिलेगा। तो लिखेंगे यहाँ पे putting x is equal to, x is equal to क्या चीज़, तो tan थीटा, थीटा बराबर क्या हो जाएगा यहाँ से tan इनवर्स एक्स हो जाएगा। ये बाद की बात है, लिखेंगे now y is equal to क्या है, y is equal to क्या है, साइन इनवर्स एक्स के स्थान पे क्या लिखेंगे, tan theta by one plus tan square theta. Sine, और ये क्या दे देगा आपको, ये दे देगा साइन टू थीटा के बराबर दे देगा फार्मूला। और आप पढ़े हैं Invesre trigonometry में, आपको बताए थे कि साइन इनवर्स साइन थीटा अगर रहता है तो थीटा आता है आंसर। पढ़े ना आप, कंडीशन नहीं डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे हम। तो यहाँ पे क्या होगा, टू थीटा बाहर आ जाएगा, दो, और थीटा का मान कितना है देखिए यहाँ पे टेन इनवर्स एक्स आया है, टेन इनवर्स एक्स। अभी सिर्फ y का मान आया आपको, y इक्वल टू इतना मिला। आप लिखेंगे इसलिए dy by D x बराबर क्या होगा, दो गुने और d tan inverse x by d x, है नहीं ये।
दो गुनी इसका कितना होता है differentiation, one by one plus x square होता है। यही क्या हो गया आपका फाइनल आंसर हो गया। 5.3 में ही आप लोग जाके एक से लेकर नाइन तक जाके बनाइएगा। कहाँ बनाइएगा? एक एक से लेकर नाइन तक नहीं, सॉरी नाइन से लेकर पंद्रह तक। कहाँ बनाना है आप लोग को? नाइन से लेकर पंद्रह तक बनाना है, इस बेस पर है। अगर नहीं बनता है तो लिख सर्च कर लीजिएगा five point three by R K Singh, वहाँ से भी ले सकते हैं। मैंने एक बार आप लोग बना लीजिए बस, है ना। बहुत कम कम क्वेश्चन है। बनने देखिए, बनने से फ़ायदा होगा कि आपका सारा कंसेप्ट वह क्लियर हो जाएगा, डाउट सारा खत्म हो जाएगा आपका। चलिए, तो ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से बना लेंगे, मुझे उम्मीद है। नहीं बनाते हैं तो आप पछताएंगे। चलिए, अब यहाँ जो लिखने जा रहे हैं उसको समझना काफ़ी ज़रूरी है और बहुत ही यूजफुल टॉपिक है ये। लिखेंगे डिफरेंशिएशन यूजिंग लॉगरिदम, लॉगरिदम, लॉगरिदम का यूज करके आप लोगों को क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। कैसे करते हैं, कब लॉग यूज करते हैं, इसको समझना काफ़ी ज़रूरी है। देखिए समझ लेंगे बढ़िया से कंसेप्ट को, काफ़ी मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए, हर चीज़ का एक समय आ गया, इसमें समय होता है, उसका समय आ गया। यहाँ पे बहुत लोग परेशान थे कि सर लॉग वाला कब पढ़ाएंगे, लीजिए ना लॉग वाला आ गया। देखिए सबसे पहले कंडीशन समझते हैं। कंडीशन, किस कंडीशन में हम लोग लॉग का यूज कर सकते हैं, कंडीशंस। ये कंडीशन नंबर एक ये है कि वेरिएबल का पावर वेरिएबल, एफ एक्स का पावर जी एक्स हो, इस तरह से आए तब जैसे हम लोग ले सकते हैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल, एक्स का पावर एक्स, साइन एक्स का पावर एक्स, कॉस एक्स का पावर साइन एक्स। ऐसे क्वेश्चन जब आपके पास आएंगे, पूछे जाएंगे, तो आप आराम से यहाँ पे लॉग का यूज़ करेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा, दो ही तरीका बताएंगे आपको। बहुत सारा फंक्शन क्या हो, गुना में रहे, जी एक्स एच एक्स, बहुत सारा फंक्शन गुना में रहे, तब भी क्या करते हैं हम लोग, लॉग का यूज कर लेते हैं, है ना। लॉग का तो आप नाम सुने होइएगा, ऐसा नहीं कि पहली बार आप लॉग का नाम सुन रहे हैं।
तो भी आप कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे देखिए, तो क्या करेंगे आप, जैसे एग्जांपल बता रहे हैं कि कॉस एक्स गुने कॉस टू एक्स गुने cos three x cos four x ऐसे रहे, तब क्या करेंगे, इस क्वेश्चन के लिए भी आप लॉग का यूज़ कर सकते हैं। एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन क्या है, करें कि if y equal to क्या है, साइन एक्स का पावर x है, find dy by d x. चलिए सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम लोग समझ लेते हैं। लिखेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन में y equal to क्या है, साइन एक्स का पावर x है। अब इसको यहाँ तक तो लिखने के बाद मेन काम समझ क्या करना है, यहाँ लिखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ लॉग। कुछ प्रॉपर्टीज भी है जो यूज होता है इसमें। पहला प्रॉपर्टी समझिए कि लॉग यहाँ पे है, x के पावर m है तो m चलाएगा पीछे तो m log x हो जाता है। दूसरा ये है लॉग अगर a इंटू बी है तो log a plus log b हो जाएगा, गुना हो जाएगा जोड़ में। तीसरा है log a by b है तो log a minus log b भागा हो जाएगा माइनस में, है ना। चलिए ये तीन प्रॉपर्टी जो है ना ये समझिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीनों पर सारा काम बनता है। तो y बराबर साइन एक्स है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखेंगे क्या, taking log both side, taking log, अच्छा टेकिंग लॉग बेस ई भी लोग लेता है, वो भी ठीक है, नहीं ले, नहीं लिख रहे हैं तभी कोई बात नहीं है। Taking log both sides, e क्या होता है, बेस होता है, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। चलिए बोथ साइड्स, तो क्या हो जाएगा बोलिए, लॉग y बराबर लॉग साइन एक्स के पावर x, ये चलाएगा पीछे तो x गुने लॉग साइन एक्स हो गया ना। अब यहाँ पे क्या हुआ कि ये जो हो गया ये, ये आपका पहला फंक्शन है, दूसरा फंक्शन, क्लियर। लिखेंगे यहाँ पे डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स, with respect to x. Hindi हुआ दोनों तरफ x के सापेक्ष में अवकलन करने पर। हिंदी क्या हुआ, दोनों तरफ x के सापेक्ष में अवकलन करने पर। तो क्या हो जाएगा, इसका कीजिए डी डी, इसको हटाते हैं पहले, क्या हो जाएगा d log y by d y गुने d y by d x. चलिए पहले क्या करेंगे, इसका x को बाहर कर लेंगे, इसका कर रहे हैं लॉग एफ एक्स का सिखाया ना ट्रिक को हम, ट्रिकवा यही काम करेगा। क्या कर रहे हैं कि जो आगे है उसको नीचे रखिए, ठीक है, गुना जो आगे नीचे रखिए गुना, इसका डिफरेंशिएशन कीजिए तो कॉस एक्स होगा। इसका ऐसे ही करेंगे ना ट्रिक से, ट्रिक से करेंगे। ट्रिक कब अप्लाई करते हैं, ट्रिक अप्लाई करते हैं किसी क्वेश्चन के बीच में ताकि समय बच जाए। प्लस इसको छाटेंगे, मतलब u into we पे, u को बाहर किया, v को डिफ्रेंशिएट किया, क्लियर। अब क्या करेंगे हम, इसको बाहर करेंगे, log sin x गुने x का वन हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा ना, हो गया। यहाँ देखिए ये वन बाई तो y भी तो हो जाएगा, वन बाई वाई हो जाएगा, one by y into d y by d x बराबर x cos by sine cot x है ना, प्लस लॉग साइन एक्स। समझ रहे हैं ना बात को बढ़िया से, लॉग साइन एक्स यहाँ दिखते हैं अच्छा से, प्लस लॉग साइन एक्स दिखाई दे आपको। यहाँ तक आने के बाद थोड़ा सा इधर हटाते हैं हम, स्क्रीनशॉट लीजिए थोड़ा आप लोग। चलिए क्या हो जाएगा, या d y by d x is equal to, इस वाई से गुना होगा इसमें तो y into x cot x plus क्या है log sine x, log sine x. यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। लेकिन y का मान भी रख लेते हैं हम लोग, तो y का मान कितना है, साइन एक्स के power x x cot x plus log sine x, और यही क्या हो गया आपका, लिख दीजिए आंसर हो गया। ऐसे क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, cos x के पावर x tan x के पावर साइन एक्स, तो आप लोग बना लेंगे, मुझे उम्मीद है। क्लियर, बात समझ रहे ना? तो ऐसे क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। जो दिया गया क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के एक और तरीके से बना सकते हैं हम लोग, उसको समझ लेंगे अगर आप तो काफ़ी अच्छा रहेगा। क्लियर, और उसका बहुत बेनिफिट मिलेगा किसी दूसरे क्वेश्चन को सोल्व करने में। कैसे देखेंगे यहाँ पे, ट्रिक समझिए इसको, और ट्रिक जो है ना सब्जेक्टिव क्वेश्चन में काम देगा आपको। कैसे, Y is equal to क्या दिया गया है, एफ एक्स के पावर जी एक्स, यही ना है, सॉरी जी एक्स क्या है, जी एक्स है, इसलिए d y by d x क्या हो जाएगा, सेम टू सेम लिखते हैं, पहले समझिए ध्यान से, सेम टू सेम लिखते हैं जी एक्स, उसके बाद ऊपर वाला बटन नीचे वाला, ऊपर वाला बटा नीचे वाला, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन, नीचे वाले का करेंगे डिफरेंशिएशन, प्लस नीचे वाले में लॉग लगा देंगे, नीचे वाले में लॉग लगा देंगे, और इनटू इसका हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे जी डैश एक्स कर देंगे। ये फार्मूला है, क्या फार्मूला है, एग्जाम्पल समझ समझाएंगे तो समझ में आएगा। एग्जाम्पल देखिए क्या था, y equal to sine x का पावर x था, चलिए इसलिए d y by d x क्या हो जाएगा, सेम टू सेम लिख देंगे, उसके बाद ऊपर वाला बटा नीचे वाला function x by sine x, सुनिए इनटू इसका derivative क्या होता है, कॉस एक्स होता है। देखिए derivative जितना लिख रहे हैं ना हम लोग, थोड़ा सा दूसरे कलर से घेर रहे हैं, देखिए इसका डिफ्रेंसिएशन जितना होता है लिख देंगे यहाँ पे, प्लस करना ही है, नीचे वाले में ही लॉग लगेगा तो लॉग साइन एक्स अगुने। अब कौन सा फंक्शन के साथ छेड़छाड़ नहीं हुआ है, सिर्फ बेचारा एक्स बचा हुआ है, इसके साथ कुछ नहीं हुआ है, इसको कूट दीजिए लाके इधर, कूटने पर क्या मिलेगा, एक मिलेगा, डिफ्रेंशिएशन करना है, कूटने का मतलब क्या, डिफ्रेंशिएशन करना। चलिए यहाँ पे है ना डिफ्रेंशिएशन कर दिया हमने, कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेट करने पर क्या मिलेगा अब यहाँ पे साइन एक्स के पावर एक्स, और लॉग लेने का टेंशन खत्म हो गया, into x cos by sine कितना होगा, कॉट होगा, प्लस लॉग साइन एक्स। यही ना आंसर आया था आपको, देखिए तो जाके यही आंसर आया था। अब सुन लीजिए, बात सुनिए, अगर ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन अगर अकेले आता है, अकेले आता है इस तरह से, तो आराम से लॉग लेके बनाएंगे ताकि पूरा मार्क मिलेगा। तो फिर सर ये क्या है बताएं हमको, ये भी सवाल है कि ये बिना मतलब क्या है बताएं हैं, बिना मतलब नहीं बताएं। देखिए इसको ऐसे यूज करेंगे हम लोग, इस क्वेश्चन के माध्यम से कंसेप्ट सिखाए हैं। यह अकेले आएगा तो लॉग लेके बनाएंगे, अकेले नहीं आएगा साथ में किसी आए, किसी के आएगा कैसे, ये क्वेश्चन दे रहे हैं उस तरह से देखिएगा, तब हम लोग इस तरीके से बनाएंगे। कैसे देखिए यहाँ पे जैसे मान लीजिए दिया है यहाँ पे क्वेश्चन एक, if y is equal to x के power x plus sine x का पावर x। अब यहाँ पे लॉग लेकर बनाएंगे तो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। देखिए कैसे सोल्यूशन करेंगे हम लोग। सोल्यूशन देखिए यहाँ पे y equal to क्या है, x के पावर x है, है ना, यहाँ पे प्लस साइन x के पावर x, इसलिए dy by D x क्या हो जाएगा, डी बाई डी एक्स क्या होगा देखिए, तो क्या होगा देखिए यहाँ पे सबसे पहले इसको चक्कर में पड़ेंगे हम लोग। सेम टू सेम लिखा, ऊपर वाला बटा नीचे वाला, नीचे वाले का डिफरेंशियल वन होगा, प्लस इस नीचे वाले में लॉग लगेगा, प्लस क्या होगा, नीचे वाले में लॉग लगेगा गुने इसका डिफरेंशिएशन क्या वन है ना होगा, बंद है। अब ये इसमें सेम टू सेम लिख दीजिए, एक्स ऊपर वाला बटा नीचे वाला गुने नीचे वाले का डिफरेंशिएशन, नीचे वाले में ही लॉग लगेगा, नीचे वाले में लॉग लग गया गुना इसका डिफरेंशियल एक्स का कितना होता है, वन होता है। चलिए हो गया आंसर आ गया, सजा दीजिए इसको, एक्स के पावर एक्स कट गया, लॉग क्या बचेगा, कट गया ये वन प्लस लॉग एक्स ये हो गया आपका, प्लस ये छोटा कुछ दीजिए यहाँ से अच्छा से लिखा अच्छा रहेगा, साइन एक्स के power x, x cos by sine cot plus log sine x, है कि नहीं है। और यही क्या हो गया आपका, यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से बनाएंगे हम लोग, बात समझ रहे हैं ना, यहाँ पे क्लियर बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए और भी कुछ क्वेश्चन आते हैं इससे, उसको भी हम थोड़ा सा बताए देना तो बोलिएगा सर नहीं बताते हैं। चलिए यहाँ देखिए y is equal to question है, y is equal to cos x गुने cos 2x गुने cos 3x, ये दिया गया है। इसको कैसे बनाएंगे हम लोग, देखेंगे सोल्यूशन में एक बार कंसेप्ट बन गया तो मज़ा आ जाएगा। cos x cos क्या 3x cos 2x, cos 2x यहाँ रहेगा, cos 3x लिखेंगे, taking log both sides, दोनों तरफ लॉग लेने पर क्या हो जाएगा, d y by sorry log y बराबर क्या हो जाएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा, लॉग लीजिए सब में, लॉग लगने पर क्या होगा, गुना होता है जोड़ में आ जाता है, तो log cos x plus log cos two x plus log cos three x, ये हो जाएगा। अब लिखेंगे यहाँ पे differentiating both sides with respect to x, दोनों तरफ x के सापेक्ष में अवकलन करने पर तो क्या हो जाएगा, देखिए d log y by d y। अच्छा यहाँ भी हम लोग डायरेक्ट काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। लॉग का नियम क्या कहता है, जो आगे है उसको नीचे कीजिए, वन बाई कीजिए, इसका डिफ्रेंसिएशन था d y by d x. ये ना सिखाए ट्रिक में, ट्रिक इसलिए सिखाए थे ताकि आगे काम आएगा। जो ट्रिक नहीं समझेंगे, जो नहीं समझ पाए हैं बढ़िया से, उनको पछतावा होगा, इसलिए जाकर ट्रिक जरूर देखिएगा सही से फिर से। बराबर लॉग के आगे वाला नीचे आएगा, उसी का होगा यहाँ पे क्या, उसी का होगा यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन। साइन कितना, कॉस का कितना होता है, माइनस साइन होता है। देखिए चलिए आगे क्या क्या हो रहा है यहाँ पे, लॉग के आगे वाला नीचे आएगा, इसका होगा differentiation minus sine two x. फिर देखिए यहाँ पे एक्स नहीं ना है, टू एक्स है तो क्या होगा, टू एक्स का टू हो जाएगा, टू एक्स का टू हो जाएगा। फिर प्लस इसका आइए one by cos three x, इसका होगा डेरिवेटिव डिफ्रेंसिएशन, तो minus sine three x, three x का कितना होगा, थ्री होगा। चलिए यहाँ पे क्या मिलेगा, d y by d x बराबर वाई इंटू माइनस, देखिए माइनस यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ माइनस कॉमन कर लीजिए, तो sine by cos tan x plus दो आ जाएगा इधर, दो sine by cos tan two x plus sine by cos tan three tan three x, है ना। ये रहा शानदार आंसर। अब y का मान जो है ना, y का मान जो इतना है ये लाकर रख देंगे तो आंसर हो जाएगा। तो y का मान रखिए यहाँ पे, है ना, y का मान रखिए और आपका आंसर हो जाएगा सब बढ़िया से। Y का मान रख लीजिए यहाँ पे, इसमें y का मान रखिए, इसमें आंसर ये पूरा बता दीजिए, यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ऐसे कुछ आपसे बन जाएगा ना, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट के साथ में।
अब देखिए ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, उसको समझने का प्रयास कीजिए। यहाँ पे लिखेंगे नेक्स्ट टाइप, स्पेशल टाइप लिखिए, स्पेशल टाइप, इसको हम डिस्कस कर देते हैं। इन्फिनाइट सीरीज करके भी किसी किताब में दिया रहेगा, फर्क नहीं पड़ता है। Y equal to sine x plus root under sine x plus under sine x, ऐसे करके इन्फिनिटी तक है ना, इन्फिनिटी तक हो गया, ये हो गया। और इधर दे सकता है यहाँ पे y equal to sine x का पावर साइन एक्स, ऐसे करके करते कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, अनंत तक जा रहा है। तो d y by d x क्या होगा, देखिए कैसे सोल्व करेंगे हम लोग, सोल्यूशन कैसे होगा। देखिए यहाँ पे क्या है, y equal to sine x फिर plus root over sine x plus root over sine x, ऐसे हो गया ना। अब देखिए करते क्या है, दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं। स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, रूट हट जाएगा, बराबर sine x plus root under क्या, sine x plus root under sine x plus ऐसे इन्फिनिटी तक ले। अब ये जो चीज़ दिख रहा है, ये ये जो दिख रहा है इसी तरह दिख रहा है ना आपको, इसलिए इसकी जगह पे क्या करते हैं हम लोग, इसके पूरे जगह पे देखिए ये पूरा पार्ट ऐसे दिख रहा है ना आपको, दिख रहा है, तो पूरा पार्ट जो इसकी जगह पे क्या लिखेंगे हम लोग, वाई लिख देंगे। क्या लिख देंगे हम लोग, वाई लिख देंगे। ये जो पूरा पार्ट है इसकी जगह पे क्या लिखेंगे हम लोग, वाई लिखेंगे। तो y square equal to sine x plus y, या y square minus y equal to क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा। चलिए डिफ्रेंशिएशन कीजिए अब, इसका कितना होगा, टू वाई गुने d y by d x minus d y by d x, sine कितना होता है, कॉस एक्स होता है, क्योंकि अब सब कुछ बता चुके हैं इसलिए डायरेक्ट मार रहे हैं हम। डायरेक्ट क्यों कर रहे हैं अब, क्योंकि शुरू से बताते बताते यहाँ तक आ गए हैं। अब वाई स्क्वायर का क्या होगा, टू वाई हो जाएगा, पावर पीछे आता है, पावर में से घटता है, जो पावर के नीचे रहता है उसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, ये मिल गया आपको। चलिए यहाँ पे d y by d x common कीजिए, टू वाई माइनस वन बराबर कॉस एक्स, तो इसलिए d y by d x क्या होगा, cos x by two y minus one, यही क्या हो गया आपका आंसर हो गया। चलिए ये तो बात समझ में आ गया। ऐसे बनाना है आपको कि एक बार स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, इधर रूट हट जाएगा, ये जो है ना ये एक बच जाएगा, यहाँ लिख देंगे हम लोग, और बाकी सबके जगह पे क्या लिखेंगे, वाई लिख देंगे, वाई को भेज देंगे इधर, उसके बाद डिफ्रेंशिएशन कर देंगे, बात खत्म। यहाँ पे आइए, हबड़ाइए नहीं, हबड़ाइए नहीं, सोल्यूशन करेंगे। यहाँ पे सोल्यूशन हल कीजिए। Y इक्वल टू क्या है, साइन एक्स के पावर, साइन एक्स का पावर साइन एक्स करके ऐसे इन्फिनिटी तक जा रहा है। अब सवाल ये आता है भाई, यहाँ देखिए y equal to sine x लिख दीजिए, एक निक लिख दिया यहाँ पे हमने। अब बाकी सबके देखिए, सब ढक लेने पर क्या हो रहा है, ढक लेने पर सब जो आ रहा है y की तरफ फीलिंग नहीं आ रही है, समझिए। एक निकाल लेंगे तो क्या होगा, समुद्र में से एक निकालने पर कोई फर्क थोड़े पड़ता है, तो ऐसे इस तरह तोप लेंगे हम, तो बाकी सब किसकी तरह है, y की तरह ना है, तो यहाँ लिख देंगे y। क्लियर। अब इसलिए, इसलिए यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, लॉग लेके बना लेंगे क्या, इसलिए log y is equal to, log लगाएंगे तो क्या होगा, पीछे चला आएगा लॉग साइन एक्स। चलिए इसलिए डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड लिख दीजिए, डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड्स, दोनों तरफ वर्क कर, अ, अवकलन करने पर, डिफ्रेंशिएशन करने पर तो क्या हो जाएगा, वन बाई वाई, वाई वाला लॉग का क्या काम है कि आगे, आगे वाला चीज़ नीचे करते हैं, नीचे का differentiation d by d x बराबर वाई को छाटेंगे, इसका कर रहे हैं बुआ, इसका क्या होगा देखिए, तो लॉग के आगे वाला चीज़ नीचे आएगा तो साइन एक्स, इसका करेंगे डिफ्रेंसिएशन कॉस एक्स। चलिए इसका तो हो गया, अब क्या करेंगे, इसको छाटेंगे, बाहर करेंगे, लॉग साइन एक्स गुने d y by d x, आ गया ना इतना सिस्टम। अब क्या है देखिए, यहाँ पे d y by d x है, यहाँ पर भी है, तो एक काम कीजिए सर, इधर लाइए, इधर काम कीजिए, एक काम करते हैं यहाँ पे कि इसको लाते हैं इधर, तो क्या कॉमन हो जाएगा, d y by d x common हो जाएगा, तो क्या बचेगा, one by y minus log sine x बराबर इधर क्या बचेगा, वाई कॉस बाई साइन कितना होता है, कॉट एक्स होता है, कितना होता है, कॉट एक्स होता है। तो d y by d x क्या हो जाएगा, इतना बटा कॉस कॉट एक्स बटा, इसको सोल्व कर लीजिए, one minus y into log y log sine x, आज जो नीचे वाई आएगा ना, नीचे बटा बटा वाई आएगा, वाई ऊपर जाएगा तो क्या होगा, वाई स्क्वायर हो जाएगा, यही आंसर हो गया। तो ऐसे क्वेश्चन भी आराम से आप सोल्व कर सकते हैं। नहीं समझ में आया होगा टेंशन ना लीजिएगा, लीजिएगा एक बार और बैक करके क्लास होने के बाद देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा।
ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी ना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। चलिए आगे एक लॉजिक और समझते हैं कंसेप्ट को, ताकि पूरा फुल एंड फाइनल ख़त्म ही हो जाए। डिफरेंशिएशन कहने को तो बहुत कुछ है, पढ़ने को बहुत कुछ है, समझने को बहुत कुछ है, लेकिन देखिए यहाँ पे लिखेंगे डिफरेंशिएशन चाहे derivative, लिखिए यहाँ देखिए लिखेंगे derivative, derivative of parametric, parametric functions. चलिए ये क्या है समझिए बढ़िया से। इसमें देखिए समझना कुछ नहीं है, देखिए यहाँ पे सिंपल बात समझिए। लेट x एक फंक्शन है t का एफ टी, और y एक फंक्शन है t का जी टी, दोनों सेम वेरिएबल का फंक्शन है। आपको करना क्या है, यहाँ से d x by d t निकाल लेना है। क्या हो जाएगा, एफ डैश टी हो जाएगा, राइट। यहाँ से क्या हो जाएगा, d y by d t निकालिए, क्या हो जाएगा, तो जी डैश टी हो जाएगा। नाउ लिखेंगे अब, now d y by d x क्या होगा, तो लिख सकते हैं हम लोग ऐसे इसको d y by d t बट्टा d x by d t लिख सकते हैं ना हम लोग ऐसे। तो क्या देखिए क्या हो जाएगा, इसका मान तो आया है g dash t by f dash t. ये छोटा सा कंसेप्ट हुआ जिसे एग्जाम्पल से ही क्लियर किया जा सकता है, घबराइए नहीं, क्लियर बात समझिए बढ़िया से यहाँ पे। तो यहाँ देखिए एग्जाम्पल लेते हैं एक, यहाँ पे देखिए x बराबर दिया है ए कॉस थीटा, y बराबर दिया है बी साइन थीटा, ठीक है ना। D y by d x क्या होगा आपको बताना है, clear. D by d x क्या होगा आपको बताना है, क्लियर। अब समझिए बढ़िया से यहाँ पे सोल्यूशन कैसे करेंगे। क्या है, x बराबर दिया है ए कॉस थीटा, इसलिए d x by d d theta क्या हो जाएगा, एक कांस्टेंट बाहर निकलेगा, और कॉस का कितना होता है माइनस साइन, तो माइनस बाहर निकाल सकते हैं हम लोग। Y इक्वल टू क्या है, b sine theta, d y by d theta क्या हो जाएगा, तो बी और साइन का कितना होगा, कॉस होगा, साइन का कितना होगा, कॉस होगा। तो इसलिए d y by d x बराबर क्या हो जाएगा, d y by d theta by d x by d theta.
D x by d theta. Clear. इसका वैल्यू क्या होगा, तो बी कॉस थीटा बाई इसका क्या होगा, माइनस ए साइन थीटा, तो माइनस बी बाई ए। देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं ना हम लोग, क्योंकि डी थीटा डी थीटा कट जाएगा तो क्या होगा, इतना ही बचेगा ना। तो इससे फायदा देखिए क्या हो रहा है कि इसका मनवा इतना मिला था हमको, यहाँ पे लिख दे रहा है, यहाँ पे इसका यहाँ मिला है, इसको लिख दे रहे हैं यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा b cos theta by minus a sine theta, b by a minus में रहेगा, साइन कॉस बटा साइन कितना होगा, कॉट होगा, कॉस बाई साइन क्या होगा, कॉट होगा। समझ में आया ना बात, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर। तो ऐसे क्वेश्चन बन जाएगा। अच्छा, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं 5.6 एनसीईआरटी बुक में, एक बार जाके कम से कम एक से लेकर दस तक बना लीजिएगा, मतलब बना ही लीजिएगा पूरा उसको एक बार बढ़िया से। एक बार बैठिए और जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब बनाते चलिए, बस कंसेप्ट समझिए कि कैसे होता है, बस इतना ही जानना है आपको, कैसे होता है समझना है, बस समझे ना। ऑब्जेक्टिव सीरीज हम चला ही दिए हैं, ऑब्जेक्टिव सीरीज जो बढ़िया से देख रहे हैं उनको तो काफ़ी बल्ले बल्ले है, फ़ायदा है, और जो नहीं देखे वो पछताएंगे, तो हम भी आज भी कह रहे हैं। और ये जो है ना, ये, ये तरीका समझ जाना है आपको, जो क्वेश्चन आएगा तो चुटके बजा के बना दीजिएगा, क्लियर। अभी सुनिए, अब सक-, समझते हैं सेकेंड ऑर्डर derivative क्या होता है, द्वितीय कोटि का derivative क्या होता है, उसको समझ लेते हैं ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए। लिखेंगे यहाँ पे second order derivative, second order derivative, द्वितीय कोटि का अवकलज। करना कुछ नहीं है, समझिए यहाँ पे y बराबर क्या होता है, यहाँ पे देखिए y इक्वल टू क्या होता है, एफ एक्स लिए हैं हम यहाँ पे, इसलिए dy by D x क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स हो जाएगा। जब इसको फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, नाउ फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, d by d x of d y by d x, differentiation कर रहे हैं दोनों साइड में, तो क्या होगा d f dash x by d x. तो ये क्या होगा, इसके लिए सिंबल एक आएगा यहाँ पे d square y by d x square. कुछ लोग इससे d square y by d x square की जगह पड़ता है d two y by d x two, ये भी सही है, ये हो जाएगा डबल डैश एक्स। इसका मतलब क्या है कि दो बार differentiating a function two times, किसी फंक्शन को दो बार डिफ्रेंशिएट करना। एग्जाम्पल से समझ में आएगा सब कुछ। चलिए एग्जाम्पल क्या है देखिए, कह रहे हैं y बराबर दिया है x के पावर बीस, find d square y by d x square. चलिए सोल्यूशन क्या निकलेगा देखिए, देखा जाए यहाँ पे y बराबर कितना है, x के पावर बीस है, D y by d x क्या हो जाएगा, चलिए तो लिखेंगे डी एक्स के पावर बीस बाई डी एक्स क्या मिलेगा, बीस इंटू एक्स के पावर उन्नीस। लिखेंगे differentiating both sides with respect to x, ये इसलिए यहाँ पे d square y by d x x d x square क्या हो जाएगा, यहाँ पे कांस्टेंट है बीस बाहर होगा, डी एक्स के पावर उन्नीस बाई डी एक्स, तो क्या हो जाएगा देखिए उन्नीस दूना अड़तीस, तीन सौ अस्सी एक्स के पावर अट्ठारह, यही क्या हो गया आंसर हो गया। एक क्वेश्चन देते हैं हम, y बराबर दिया है x square, d square y by d x square कितना होगा, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। क्लास कैसा लगा इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके। डिफ्रेंशिएशन में बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको और बताया जा सकता है, लेकिन एक लिमिटेशन लिमिटेशन होता है हर चीज़ का, कि कितना आप पचा सकते हैं, कितना आप समझ सकते हैं, इसलिए उतना ही आपको हम डीलिंग किए हैं। क्लियर? तो आप लोग जितना समझे हैं उतना ज़रूर अप्लाई कीजिएगा जीवन में, आगे भी काम आएगा ये, ऐसा नहीं कि आज ही ख़त्म हुआ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि दोस्तों में शेयर कीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब नहीं तो कर दीजिए सब्सक्राइब, और फिर मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।